हेलो दोस्तों, thestudy with ASK में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग अपने जो चैनल है thestudy with ASK में हम लोग पहले चैनल का नाम लिख देते हैं, हम आप लोग ध्यान से इसको, ठीक है, क्या करना है, इसको पहले सब्सक्राइब करना है, ठीक, सब्सक्राइब करना है। एक चीज़ अब देखिए, हमने आर ओ आर ओ की श्रृंखला में आप लोगों को सबसे पहले क्या पढ़ाया, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पढ़ाया, अनेक शब्द के लिए एक शब्द पढ़ाया, ठीक, अनेक शब्द के लिए क्या पढ़ाया हमने, एक शब्द। इसके बाद हमने क्या पढ़ाया आप लोगों को, इसके बाद हम लोग दूसरा चैप्टर पढ़ाया आप लोगों को तत्सम तद्भव, तत्सम तद्भव, ठीक, तत्सम तद्भव। अब आज जो है आप लोगों का तीसरी श्रृंखला चल रही है किसकी, विलोम शब्द की। आप लोग इन श्रृंखला को करिए। इसके बाद आपका आर ओ एराओ का जो एग्जाम होगा इसमें सभी श्रृंखला से 10-10 क्वेश्चन आएंगे और आपके 90% क्वेश्चन या 90 या 95% क्वेश्चन, क्योंकि 100% का दावा कोई नहीं कर सकता, लेकिन 90 से 95% क्वेश्चन यहीं से आएंगे और हो सकता है 100% भी आ जाए, लेकिन 90% से कम तो बिल्कुल नहीं आएगा, इससे कम कभी नहीं आएगा, ठीक। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। हिंदी शब्दकोश में विभिन्न प्रकार के शब्द पाए जाते हैं, ठीक, जिसमें से एक विलोम शब्द होता है। विलोम का अर्थ ये होता है कि जैसे किसी कोई शब्द है उसका अर्थ जो अगले वाले के विपरीत अर्थ प्रकट करे तो वो विलोम होता है। जैसे अगर हम लाभ की बात करें तो लाभ क्या होगा, लाभ उसके बाद ये हानि में बदल जाएगा। तो लाभ का मतलब होता है जिस चीज से फायदा हो, ठीक। अभी हम हानि की बात करें तो जिस चीज से नुकसान हो तो हमारा क्या होगा, ठीक। अब देखिए ये हमेशा सजाती होते हैं, विलोम शब्द हमेशा क्या होते हैं, सजाती होते हैं। सजाती का मतलब हम आप लोगों को समझा देते हैं। देखिए <clears throat> सजाती का मतलब ये होता है कि जैसे आप सबको विलोम शब्द पढ़ने के लिए अगर मान लीजिए कभी-कभी ऐसा हो कि एक ही शब्द के टाइप के दो तीन शब्द दे दे कि हाँ इसका विलोम ये भी लग रहा है, ये भी लग रहा है, तो उसमें हम कैसे प्रीफर करेंगे कि इसमें कौन सा ऑप्शन चुनना सुटेबल होगा, सबसे बढ़िया होगा। तो उसके लिए एक चीज़ होता है कि सजाती वर्ड होते हैं। सजाती का मतलब ये होता है कि पहली बात तो शब्द का विलोम अर्थ होना चाहिए, अर्थ में तो विलोम हो, ये तो जरूरी है। दूसरी चीज़ ये है कि हमेशा जैसे संज्ञा किसी चीज़ की है तो संज्ञा का विलोम ही संज्ञा होगा, ये नहीं कि आप संज्ञा का विलोम विशेषण बना दें। जैसे एग्जाम्पल तौर पे हम लोग <clears throat> किसी भी चीज़ की बात करेंगे तो संज्ञा के विलोम में संज्ञावाचक वर्ड ही प्रयोग करेंगे, विशेषण का विलोम विशेषण ही होगा, सर्वनाम का विशेषण सर्वनाम होगा विलोम, ठीक। जो जिस ग्रामर के, ग्रामर का मतलब व्याकरण, जिस व्याकरण में होगा उसी व्याकरण के अनुसार ही उसका विलोम शब्द होता है। तो जैसे हम लोग एग्जाम्पल तौर देखें, देखिए नीचे लिखा गया है, ये तो आप लोग देख लीजिएगा। जैसे अब राजा का रानी, प्रजा, रंक होता है, कृष्ण का कंस होता है, तो ये अलग अलग अपना देख लीजिएगा। <clears throat> अब हम विलोम कितने प्रकार से बनाए जाते हैं उसको पहले बताएंगे। पहले विलोम की रचना क्या बताएंगे, पहले विलोम रचना, ठीक, विलोम रचना बताएंगे। इसके बाद आप लोगों को हम बताएंगे, इसके बाद हम प्रैक्टिस कराएंगे, किसकी, इन्हीं विलोम्स की प्रैक्टिस कराएंगे। प्रैक्टिस के बाद जो है अभ्यास प्रश्न के थ्रू हम आप लोगों को बताएंगे, अभ्यास कराएंगे, जिससे आप लोग उस पर और पकड़ मजबूत कर सकें, ठीक। चलिए अपने इसकी शुरुआत करते हैं हम लोग। इसकी शुरुआत करने के क्रम में सबसे पहले हम देखते हैं कि विलोम शब्द किस प्रकार बनाए जाते हैं। तो सबसे पहला होता है स्वतंत्र विलोम। स्वतंत्र विलोम का मतलब ये होता है कि एक विलोम का दूसरे विलोम से कोई संबंध नहीं होता। जैसे अगर हम राजा की बात करें, ठीक, राजा, राजा और रंक, राजा और रंक की बात करें तो राजा एक स्वतंत्र शब्द है, जबकि रंक एक स्वतंत्र शब्द है। लेकिन अभी हम विनाशी मान लीजिए, एक शब्द है विनाशी, विनाशी का अगर हम बनाए तो अविनाशी हो जाएगा, अविनाशी विलोम। तो अब इसमें संबंध है कि नहीं, इसमें दोनों में संबंध है। क्या संबंध है कि इसमें प्रत्यय लगा के इसका विलोम बनाया गया, तो ये दोनों सेम वर्ड हैं, लेकिन इसमें राजा रंक में कोई संबंध है नहीं है। ये राजा अलग स्वतंत्र शब्द है, रंक स्वतंत्र शब्द अलग है, ठीक। तो ये चीजें ऐसे होती हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या बनाते हैं, सबसे पहला तरीका ये एक स्वतंत्र शब्द होता है। स्वतंत्र शब्द का कोई रूल नहीं होता, इसलिए उसको याद करना होता है, देखना होता है, या आप उससे अर्थ से पकड़ सकते हैं, ठीक। अगला है उपसर्गों से बने विलोम। उपसर्ग का भी हमने बताया, जैसे विनाशी में अविनाशी लग गया तो लग गया उपसर्ग प्रत्यय। तो उपसर्गों से कैसे बनता है ये देखिए, जैसे उपसर्गों को लगा के, उपसर्ग लगा के मूल शब्द का उपसर्ग लगा के उसमें बनाया जाता है प्रत्यय उपसर्ग। जैसे देखिए हम बताएं, उत्कर्ष अगर है किसी का उत्कर्ष, तो इसका अपकर्ष हो जाता है, ठीक, अपकर्ष। अब इसी तरह अगर हम जो है, सही से नहीं लिखा गया, फिर से लिखते हैं। देखिए जैसे अगर हम लगाने के लिए बोलें, जैसे आपको बताएं किसी का विनाशी हो गया, जैसे कोई डर हो गया, ठीक। अब डर का विलोम क्या कर देंगे, निडर, जो निडर हो, ठीक। अब इसी तरह अब नि प्रत्यय लग गया, इसी तरह निर भी लग जाता है, जैसे विवाद, अब विवाद है, निर्विवाद, क्या हो जाएगा, निर्विवाद, ठीक। तो निर लग गया इसमें। तो ये जो है हमारा, अब ये अलग अलग उपसर्ग प्रत्यय लगाए जाते हैं, तो उसके द्वारा विलोम शब्द बनाया जाता है। क्या लगा के, प्रत्यय और उपसर्ग लगा के, ठीक। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। अब वर्ड का देखिए, ये आप लोगों की सबसे पहली चीज समझ लीजिए, मैराथन है। मैराथन में आप सबको अगर हम नियम बनाएंगे तो नियम बताते टाइम बहुत सारे नियम हैं, तो टाइम वेस्ट होगा। हम आप लोगों को तीन से चार घंटे मैक्सिमम, ये हमारा मैक्सिमम है क्लास, तीन चार आवर।
इसी से सभी क्वेश्चंस आएंगे, तो इसकी वजह से हमें थोड़ा सा ध्यान रखना होगा टाइमिंग का भी, कि ज़्यादा टाइमिंग ना हो, आप लोग कम समय में ज़्यादा गेन कर सकें। तो चलिए हम सीधा किसी भी बात करते ना हुए हम सीधा परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण जो विलोम शब्द हमने लाए हैं वो आप लोगों पे चर्चा कर लेते हैं, ठीक। और ये ध्यान दीजिएगा, ये शब्द आप लोगों को इसका पीडीएफ में मिल जाएगा, ठीक। इसका पीडीएफ, इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा? नीचे टेलीग्राम चैनल है हमारा, टेलीग्राम चैनल इसी नाम से है, the study with S के, क्या the study with S के नाम से है, इसी टेलीग्राम चैनल से आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। अभ्यास पत्र में सबसे पहले हमारा शुरू होता है अर्जन। <clears throat> अब देखिए, जिसका अर्थ जरूरी होगा हम अर्थ भी बताते चलेंगे, क्या अर्थ बताते चलेंगे, ठीक। अब चलिए हम अर्थ बताने के क्रम में सबसे पहले आपको ये दिखा देते हैं। अर्जन का अर्थ होता है बयन। अर्जन, अर्जन का मतलब होता है लेना या प्राप्त करना, बयन का मतलब होता है खर्च करना, ठीक। कथित, अब इसमें देखिए ये प्रत्यय जो उपसर्ग की बात किए थे, आ लग के क्या हो गया, आकथित हो गया। प्रच्छन्न, प्रच्छन्न का होता है प्रतिपन्न, क्या होता है, प्रतिपन्न होता है, ठीक। प्रभावी, प्रभावी का क्या होता है, अप्रभावी या निष्प्रभावी। ये देखिए थोड़ा सा गलत है, मतलब लिखा नहीं गया लास्ट में, ठीक। क्या होगा, अप्रभावी या निष्प्रभावी, ठीक। पाश्चात्य का पौर्वात्य होगा या पौरसत्य होगा, दोनों होता है, ध्यान रहे, दोनों एग्जाम्पल पूछा जाता है। इसके बाद अश्लील का, अश्लील का क्या होता है, श्लील, क्या होता है, श्लील। अनुरक्त का क्या होता है, विरक्त, अनुरक्त क्या होता है, विरक्त होता है। अनंत का क्या होता है, शांत, अनंत का क्या होता है, शांत। और आविर्भाव, आविर्भाव का क्या होता है, तिरोभाव, आविर्भाव का क्या होता है, तिरोभाव होता है, ठीक। इसी तरह कीर्त, कीर्त का क्या होता है, अपकीर्त, क्या होता है, अपकीर्त। और नूतन का क्या होता है, पुरातन, नूतन का क्या होगा, पुरातन होगा। तरुण का क्या होगा, वृद्ध, तरुण का क्या होगा, वृद्ध होगा। ह्रस्व का दीर्घ, ह्रस्व का क्या होता है, दीर्घ होता है। दंड या पुरस्कार, देखिए पुरस्कार का क्या उल्टा उल्टा दंड होगा, या तिरस्कार। देखिए पुरस्कार का मतलब क्या होता है, सम्मानित करना। पुरस्कार किसी को देंगे तो हम क्या करेंगे, सम्मानित करेंगे। लेकिन अगर यहीं हम उसको तिरस्कार करते हैं किसी का, तो तिरस्कार का अर्थ होता है कि अपमानित करना, अपमानित, ठीक, अपमानित करना। तो पुरस्कार का अपोजिट क्या हो जाएगा, तिरस्कार। और इसी का दंड भी होता है, जैसे किसी को पुरस्कार दें, जैसे नहीं होता बच्चों को कुछ अच्छा काम करें तो उनको चॉकलेट के रूप में पुरस्कार, लेकिन अगर कुछ गलत करें तो उनको दंड दिया जाता है। तो ये चीज़ें होती है जो कि वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में गलत है, फिर भी एग्जाम्पल के तौर पे समझ लेते हैं, ठीक। और जैसे सम्मानित, सम्मानित का उल्टा होता है अपमानित, सिंपल सी बात है, सम्मान अपमान। इसके बाद हम लोग देखते हैं संपन्न, संपन्न का होता है विपन्न। शुष्क का आर्द्र होता है, उपेक्षा का अपेक्षा, उपेक्षा का क्या होता है, अपेक्षा। आवृत का अनावृत होता है, क्या होता है, अनावृत। एक मिनट पानी पी ले।
इसी तरह <clears throat> उपचय, उपचय का क्या होता है? अपचय। क्या होगा? अपचय होता है। जबकि उदयाचल का अस्ताचल, उदयाचल का क्या होता है? अस्ताचल। क्षर का क्या होता है? अक्षर होता है। और गंभीर का मुखर, गंभीर का क्या होता है? मुखर होता है, ठीक। जो कुछ गंभीर होते हैं, कुछ मुखर होते हैं। जैसे अभी हम एक चीज इसी में और हम समझा दें, गंभीर का मुखर होता है लेकिन मूक का वाचाल होता है, ठीक। क्या होता है? वाचाल। अभी आगे आएगा। <clears throat> सामूहिक, सामूहिक का क्या होगा? एकांगी। मिथ्या, मिथ्या का मतलब गलत होता है और सत्य उसका अपोजिट हो जाएगा। निस्सार, निस्सार का मतलब बिना किसी संसार का, तो संसार हो जाएगा। निरत का विरत, ये इंपॉर्टेंट है, देखिए कोई संबंध नहीं इसमें, लेकिन फिर भी याद रखिएगा, निरत का क्या होता है? विरत। और क्रिया की प्रतिक्रिया होती है, ठीक। इसी तरह काल्पनिक, काल्पनिक शब्द है तो काल्पनिक का क्या होता है? वास्तविक। काल्पनिक शब्द का क्या होता है? वास्तविक। और विपुल, विपुल का क्या होता है? स्वल्प। स्वल्प क्या होता है? विपुल का अपोजिट क्या होता है? स्वल्प। यौवन का होता है जरा, ये ध्यान रखिएगा, यौवन का अपोजिट एकदम इंपॉर्टेंट है, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, यौवन का अपोजिट जरा। अगर आप लोग बढ़िया इसको सब्सक्राइब करेंगे और इस चैनल को ज़्यादा लोगों को पहुंचाएंगे तो आप लोगों को हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी करवा देंगे पूरा, ठीक। चलिए सदय, सदय का मतलब जिसका हृदय हो, सदय जो मतलब अच्छे हृदय वाला या सु सुहृदय वाला, उसका अपोजिट होता है निर्दय, ठीक। ग्राहम मतलब ग्रहण करना और त्याज्य, ग्राम का त्याज्य होगा। नैसर्गिक, नैसर्गिक का मतलब होता है जो नैसर्गिक मतलब अनिवार्य एक प्रकार का नैसर्गिक प्रकृत होता है, और कृत्रिम का मतलब बनावटी। पुष्ट का क्षीण होता है, पुष्ट का क्या होता है? क्षीण होता है, ठीक। भ्रांत का निर्भ्रांत, भ्रांत का क्या होता है? निर्भ्रांत, ये ध्यान रख। व्यष्टि का समष्टि, व्यास का समास, ठीक। संकल्प का क्या होता है? विकल्प। जैसे संकल्प, संकल्प का मतलब ये होता है कि आपने किसी एक चीज का संकल्प ले लिया, लेकिन विकल्प मतलब ये नहीं करेंगे वो करेंगे, तो अलग अलग चीजें होती हैं, ठीक। इसी तरह आत्मा का क्या होता है? परमात्मा। और उद्घाटन, उद्घाटन का क्या होगा? समापन। उद्धत का अनुद्धत, उद्धत का क्या होता है? अनुद्धत होता है। और प्रसारण का अप्रसारण होता है, या आकिंचन भी होता है, लेकिन अभी आगे देखेंगे प्रसारण का अप्रसारण देख लेते हैं। ऋणात्मक का धनात्मक होता है, निषिद्ध का विहित होता है, निषिद्ध का क्या होता है? विहित होता है। मुख का भी हमने बताया ऊपर वाचाल होता है, ठीक। उन्मूलन, उन्मूलन का क्या होता है? रोपण। जबकि प्रवेश का निकास होता है और भूत का भविष्य होता है, ठीक। इसी तरह असली का नकली आपको पता ही है। उत्कर्ष का अपकर्ष, अभी हमने ऊपर बताया उत्कर्ष का क्या होता है? अपकर्ष। विधवा का क्या होता है? सधवा। विधवा मतलब जिस स्त्री का पति मर चुका हो और जिस स्त्री का पति जिंदा हो उसे सधवा। कपटी का निष्कपटी, ठीक। सुसाद सुधासिक्त, सुधासिक्त का होता है विशाख, इसको इंपॉर्टेंट को याद रखिएगा। हम एक बार देखिए जो इंपॉर्टेंट है उसको लिख दे रहे हैं, सुधासिक्त, ठीक। सुधासिक्त, सुधासिक्त का अपोजिट क्या होता है? विशाख। क्या होगा? विशाख, ठीक। ये ध्यान रखिएगा आप लोग।
आगे आय का व्यय, अभी बताया ना, समष्टि व्यष्टि ये बताया ना। चलिए विघटन का संगठन, विघटन का क्या होगा? संगठन। वैकल्पिक का अनिवार्य होगा। और अभी हमने बताया ऊपर स्थूल काय का कृश का, स्थूल काय का कृश का, संकीर्णता का उदारता, संकीर्णता का क्या होगा? उदारता होगा। और आगत का अनागत, आगत का क्या होता है? अनागत होता है, ठीक। इसी तरह सापेक्ष का क्या होगा? निरपेक्ष होगा। देखिए आगत का अनागत याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, लोग ध्यान नहीं दे पाते। प्रशंसा का निंदा होगा, बताई है। अनुकूल का प्रतिकूल होगा और प्राण का निष्प्राण होगा। प्राण का मतलब इसमें प्राण होगा और निष्प्राण का मतलब जो बिना प्राण का, ठीक। मुख्य, मुख्य का होता है जो मस्ट हो, इंपॉर्टेंट हो, और गौड़ का मतलब होता है वैकल्पिक। समष्टि का व्यष्टि बताएं तो इसी तरह समास का क्या होगा? व्यास होगा। समास का क्या होगा? व्यास। और सुशील का क्या होगा? दुस्शील। क्या होगा? दुस्शील। दीर्घ का लघु होता है, जबकि प्रसूत का निर्वृत्त होता है। क्या होता है? निर्वृत्त। प्रसूत का क्या होता है? निर्वृत्त। सावधान का असावधान होता है। सावधान का क्या होता है? असावधान होता है। सुलभ का दुर्लभ होता है। सुलभ का क्या होगा? दुर्लभ। अक्षर का क्षर, अक्षर मतलब जिसका क्षरण ना हो, क्षर का मतलब जिसका क्षरण हो। पंडित का होगा मूर्ख और कुसुम का होगा पाहन। ये इंपॉर्टेंट रखिएगा, जो इंपॉर्टेंट है उसको हम लिख दे रहे हैं। कुसुम, कुसुम का क्या होगा? पाहन, पाहन, ठीक है। <clears throat> इसी तरह वीर का क्या होता है? कायर। वीर का कायर, खंडन का मंडन होता है। अभिमानी का निरभिमानी, क्या होगा? निरभिमानी। और मानवता का निरसंसता, क्या होगा? निरसंसता, मानवता का निसंसता, ठीक है। इसके अलावा रथी, रथी का होता है बीरथी, क्या होगा? बीरथी। रथी का होता है वीरथी, मतलब रथी मतलब जो रथ पे सवार हो, वीरथी मतलब जो रथ पे ना सवार हो, ठीक। अर्पित का अनर्पित होता है, अर्पित का क्या होता है? अनर्पित। इसी तरह उन्मुख का क्या होगा? विमुख। उन्मुख का क्या होता है? विमुख। और उपचार का अनुपचार होता है, उपचार का क्या होता है? अनुपचार। जबकि कृत्रिम का क्या होता है? प्राकृतिक। कृत्रिम का क्या होता है? प्राकृतिक होता है, ठीक। जोड़ का घटाना, आप लोगों को पता है जोड़ का क्या होता है? घटाना होता है। और एकाधिकार का सर्वाधिकार, एकाधिकार का क्या होता है? सर्वाधिकार। साक्षर का निरक्षर होता है, साक्षर का क्या होता है? निरक्षर। और मितव्ययी का अपव्ययी, मितव्ययी का क्या होता है? अपव्ययी। प्रफुल्ल का मलान, प्रफुल्ल और मलान। ग्राम्य का नागर, नगर नगर होता है, ग्राम्य का नगर, ठीक है। <clears throat> अब हम लोग अभ्यास सेट दो पे चलते हैं, ठीक। देखिए इसमें हमने सभी थोड़ा <clears throat> ज़्यादा लिए हैं तो हम क्रम से आप लोगों को समझाते चलते हैं। देखिए पहले औदार्य, इधर देखिएगा, इधर से औदार्य, औदार्य का क्या होगा?
अनावदार, अनौदार्य, औदार का अनौदार्य, ठीक। और धनवास, धनवास का आकिंचन, धनवास का क्या होगा? आकिंचन, मतलब धनवास का मतलब ये होता है कि जो धनी हो, और आकिंचन का मतलब जिसके पास कुछ ना हो, ठीक। मौलिक, मौलिक का होता है अनुदित, क्या होगा? अनुदित। स्वतंत्रता पूर्वक, इसका होगा दासता पूर्वक। इसी तरह गुरुता का लघुता, ठीक। सशक्त का, ऐसे अगर गुरुता का लघुता जैसे ता लगा के इसको <clears throat> विशेष बनाया गया। इसी तरह अगर गुरु की बात करें तो गुरु का बात अपोजिट होता है लघु, ठीक। सशक्त का क्या होता है? अशक्त, सशक्त का क्या होता है? अशक्त होता है। जबकि सन्यासी का क्या होता है? गृहस्थ, ठीक। थोक का फुटकर होता है, थोक का क्या होता है? फुटकर। और धृष्ट का विनम्र होता है, धृष्ट का विनम्र या विनीत होता है। इसी तरह भूगोल का क्या होता है? खगोल। और विधि का क्या होगा? निषेध, ठीक। ऐसे ही सुधा, सुधा का होता है हलाहल, सुधा का क्या होता है? हलाहल। इसी तरह मंथर, मंथर का क्या होता है? तीव्र, मंथर का मतलब होता है स्थिर या रुका हुआ है, तीव्र का मतलब तीव्र। गरिमा का होता है लघिमा, गरिमा का क्या होता है? लघिमा। त्रिकुटी का भ्रीकुटी, त्रिकुटी का क्या होगा? भ्रीकुटी। ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। ऐसे अपव्यय का मितव्यय बताएं। अलभ का लभ होता है जो जिसमें लाभ ना हो, जिसमें लाभ हो। अल्पज्ञ का बहुज्ञ होगा, उत्कृष्ट का निकृष्ट होगा, ठीक। उद्धत का अनुद्धत भी होता है और सौम्य या विनीत भी होता है, उद्धत का सौम्य या विनीत। इसी तरह कृष का पुष्ट होता है, कृष का क्या होता है? पुष्ट और स्थूल भी। ग्रामीण का नागर बताए हैं ऊपर। ऐसे ही अधिक्षेप, अधिक्षेप का क्या होता है? प्रशंसा या स्तुति। अधिक्षेप का मतलब अधिक्षेपित करना, जैसे किसी पे किसी की बुराई करना और प्रशंसा उसका अपोजिट हो जाएगा। अधिष्ठाता, अधिष्ठाता, अधिष्ठाता का होगा अधिनायम, क्या होगा? अधिनायम, ठीक। इसी तरह सृजन का होगा विनाश, निंद का होगा वंद, निंद का वंद, ऋजु का वक्र, अर्वाचीन का प्राचीन, ये तो दोनों बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। इसी तरह शोषक का होगा पोषक और दुर्गम का होता है सुगम, जबकि परास्त का होता है विजय, परास्त का विजय, और स्वागत का तिरस्कार होता है और सदाचार का कदाचार होता है, ठीक। आगे देखते हैं हम लोग। चुस्त, चुस्त <coughs> इधर चुस्त का क्या होगा? ढीला या लचर या सुस्त, ठीक। इसी तरह सुमति का क्या होगा? कुमति। और हास का विकास या वृद्धि होता है, ह्रास हो और विकास हो। अभिशाप का आशीष होता है, अभिशाप का आशीष। उपादेय का अनुपादेय, क्या होगा? अनुपादेय। और परमार्थ का क्या होता है? स्वार्थ। परमार्थ का क्या होता है? स्वार्थ होता है। स्थिर का अस्थिर होता है, स्थिर का क्या होता है? अस्थिर। और संयोग का क्या होता है? वियोग। जबकि वैभव का क्या होता है? पराभव।
वैभव का क्या होगा? पराभव, ठीक। महात्मा का दुरात्मा होता है और स्मरण का विस्मरण होता है। क्या होता है? विस्मरण। और इसके आगे हम तटस्थ देखते हैं। तटस्थ का क्या होता है? दूरस्थ। निर्दय का सदय होता है, निर्दयी का सदय होता है, ठीक। और भाव का अभाव होता है, जबकि अपेक्षा का उपेक्षा होता है, ठीक। अथ का इति, अथ का इति इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। और अतिवृष्ट का अनावृष्ट, अतिवृष्ट का क्या होता है? अनावृष्ट होता है। अवनी का अंबर होता है, अवनी का अंबर। आलोक का तिमिर, आलोक का क्या होता है? तिमिर होता है, ठीक। उत्तरायण का दक्षिणायन होता है, जबकि कनिष्ठ का ज्येष्ठ होता है। और निरामिष का आमिष या सामिष, देखिए निरामिष और आमिष मतलब, आमिष मतलब होता है जो मांस ना खाए, और निरामिष मतलब जो मांस ना खाए, और आमिष मतलब जो मांस खाए। इसे आगे देखें, अनाहुत, अनाहुत का होता है आहूत, और अवर का क्या होता है? प्रवर, अवर का प्रवर, अकाल का सुकाल, ठीक। ऐसे मिटा देते हैं इसको, देख लीजिएगा। अकाल का सुकाल। और आगामी का प्रतिगामी होता है, आगामी का प्रतिगामी। एकाग्र का चंचल, एकाग्र का क्या होगा? चंचल होगा, ठीक। और कल्पित, कल्पित का क्या होगा? यथार्थ, कल्पित का क्या होता है? यथार्थ होता है। जबकि द्वंद्व का, द्वंद्व का निर्द्वंद होता है, ठीक, द्वंद्व का निर्द्वंद होता है, ठीक। इसके बाद हम लोग देखते हैं <clears throat> उर्वर, उर्वर का क्या होगा? ऊसर, उर्वर का ऊसर, उर्वर का ऊसर होगा। और जो है आगे देख लेते हैं आरोह, आरोह का अवरोह होगा, आरोह का क्या होगा? अवरोह, ठीक। <clears throat> आरोह का अवरोह होगा। और आर्द्र का शुष्क होता है, आर्द्र का क्या होता है? शुष्क होता है। जबकि खेचर का क्या होगा? खेचर, खेचर का होता है भूचर, क्या होता है? भूचर, ठीक। आर्द्र का शुष्क होता है। और अब आगे देखते हैं सूक्ष्म का क्या होगा? सूक्ष्म का होता है स्थूल, सूक्ष्म का क्या होता है? स्थूल। और इससे आगामी का विगत, आगामी का क्या होता है? विगत होता है। जबकि प्रधान का गौड़ होता है, अभी हमने ऊपर बताया था। विशेष का क्या होता है? साधारण। जबकि संधि का क्या होता है? विच्छेद या विग्रह। कटु का क्या होगा? मृदु, कटु का क्या होगा? मृदु होगा। जबकि ओजस्वी का निर्जस्वी होगा, ठीक। गत्यात्मक का स्थिर होता है, जबकि मित्रता का शत्रुता होता है, ठीक। ओजस्वी का निर्जस्वी याद रखिएगा, गत्यात्मक का स्थिर का है, ठीक। अनुराग का विराग आप लोगों को बताई है, अनुराग का क्या होता है? विराग होता है। जबकि कुरूप का क्या होता है? सुरूप, कुरूप का क्या होता है? सुरूप। आदृत का अनादृत होता है, अनादृत, ठीक। स्वकीया का परकीया होता है, क्या होता है? परकीया, स्वकीया का परकीया।
और अतिथि का अतिथेय, अति का अतिथेय, ठीक। विपुल का स्वप्न, विपुल का क्या होता है? स्वप्न होता है, ठीक। नित्य का अनित्य होता है, नित्य का क्या होता है? अनित्य। अदोष का सदोष, अदोष का क्या होता है? सदोष। अधम्ब का दंभी या कपटी, अदम्भ का दंभी या कपटी होता है, ठीक। और ब्रह्मा जीव होता है, ठीक। उन्नति का अवनति होता है, अवनति पुरुष का स्त्री, अनय का नय, अनय का क्या होता है? नय। अध्यावसाय का अनध्यावसाय, अनध्यावसाय होगा, ठीक। अधूरा का पूरा होता है, जबकि आम का क्या होता है? खास। और चांचल्य का अस्थैर्य होता है, जबकि मृदुल का रुच होता है, मृदुल का क्या होता है? रुच होता है, ठीक। अब हम लोग अगले अभ्यास सेट पे चलते हैं। अगला अभ्यास सेट हम देखते हैं। जैसे कलुष लिखा है, कलुष का, कलुष का क्या होता है? निष्कलुष। क्या होता है? निष्कलुष। कलुष का क्या होगा? निष्कलुष। जबकि निर्लज, निर्लज का सलज्ज होगा, ठीक। अनंत का अंत होता है, अनंत का क्या होता है? अंत होता है। इसी तरह निद्रा का अनिद्रा होता है, निद्रा का अनिद्रा। और घात का क्या होता है? प्रतिघात। घात का क्या होता है? प्रतिघात। और संगठन का क्या होगा? विघटन। संगठन का क्या होता है? विघटन। और सत्याग्रह का होता है दुराग्रह। देखिए दुराग्रह जो है सत्याग्रह का भी होता है और आग्रह का भी होता है। आग्रह, आग्रह का मतलब ये होता है कि किसी अच्छे काम के लिए किसी से विनती करना, और दुराग्रह का मतलब होता है किसी भी गैर मतलब गलत कामों के लिए किसी से आग्रह करना, तो दुराग्रह होता है। इतना जंगम, जंगम का होता है स्थावर, और सहयोगी का होता है प्रतियोगी, और दृश्य का होता है अदृश्य, ठीक। इसी तरह अनुनासिक का निरनुनासिक होता है, ठीक। और आकाश का क्या होता है? पाताल। आकाश का क्या होता है? पाताल। मग्न का दुखी या ऊपर होता है, ठीक। मग्न का दुखी या ऊपर होता है। तृष्णा का वितृष्णा, और वादी का क्या होता है? प्रतिवादी। कृपा का कोप होता है, जबकि अधम का उत्तम होता है। आकर्षण का विकर्षण होता है। तुच्छ का महान होता है। नश्वर का अनश्वर या शाश्वत होता है। नश्वर का क्या होता है? अनश्वर या शाश्वत होता है। इसी तरह धनी का निर्धन होता है। धनी का क्या होता है? निर्धन होता है। उन्मीलन का निमीलन होता है, ठीक। उन्मीलन का निमीलन। अधिकृत का अनधिकृत होता है। अनाधिकृत मत करिएगा, अनधिकृत होता है, ठीक। परिश्रम का क्या होता है? विश्राम। परिश्रम का क्या होगा? विश्राम। कि चिरंतन का क्या होता है? नश्वर। चिरंतन का क्या होगा? नश्वर। और सौम्य का क्या होता है? उग्र होता है। सौम्य का क्या होता है? उग्र होता है। और अमर का क्या होगा? मर्त्य होगा। अमर का मर्त्य होगा। उक्त का अनुक्त होता है। और राजा का रंक होता है, बताई है। सगुण का निर्गुण होता है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं हम लोग।
क्षणिक, क्षणिक का क्या होता है? शाश्वत। क्षणिक का क्या होगा? शाश्वत। असीम का क्या होगा? ससीम। असीम का क्या होता है? ससीम। असीम का ससीम। इसी तरह तेजस्वी का क्या होगा? निस्तेज। क्या होगा? निस्तेज। और संकीर्ण का क्या होगा? विस्तीर्ण। क्या होगा संकीर्ण का? विस्तीर्ण। और इसी तरह विस्तृत का क्या होगा? सीमित। विस्तृत का क्या होता है? सीमित। आवर्तक का अनावर्तक। आवर्तक का क्या होगा? अनावर्तक होगा। और उत्थान का क्या होता है? पतन। उत्थान का क्या होता है? पतन। और मानवीय का अमानवीय। मानवीय का क्या होता है? अमानवीय होता है। चेतन का अचेतन होता है या जड़ होता है। चेतन का क्या होता है? अचेतन या जड़ होता है, ठीक। गमन का क्या होता है? आगमन। गमन का आगमन। और मौन का होता है मुखर। मौन का क्या होता है? मुखर होता है, ठीक। पन्न का अपन्न होता है। पन्न का क्या होता है? अपन्न। बहिरंग का क्या होता है? अंतरंग। और सजल का क्या होता है? निर्जल। ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आग्रह का अग्रज, अग्रज का क्या? अनुज, ठीक। आकृष्ट का निकृष्ट, कल्पनातीत का काल्पनिक या कल्पनीय, ठीक। रोगी का निरोगी होता है और पूर्ववर्ती का परावर्ती होता है। सुबोध का दुर्बोध, सुबोध का क्या होता है? दुर्बोध होता है। और श्रोता का क्या होता है? वक्ता। श्रोता का क्या होता है? वक्ता होता है, ठीक। ज्योति का होता है तम या तिमिर, ज्योति का तम या तिमिर। और विरोध का क्या होता है? सहयोग। इसी तरह अपशकुन का क्या होता है? शकुन। और जबकि साहचर्य का अलगाव होता है। साहचर्य मतलब साथ साथ, अलगाव मतलब अलग अलग। विकास का मतलब होता है अविकास और निंदा का मतलब होता है स्तुति। कृतज्ञ का मतलब होता है कृतज्ञ और तामसिक का मतलब होता है सात्विक। तो मतलब का मतलब अपोजिट, ठीक है। निर्बाध का सबाध होता है, निर्बाध का मतलब सबाध। और चंचल का अपोजिट क्या होगा? सौम्य होगा। शांत का अशांत होता है जबकि श्रव्य का वाच्य होता है। उपसर्ग का प्रत्यय होता है, ऐषणा का निष्काम होता है। क्या होता है? निष्काम होता है, ठीक। इसी तरह विस्तार, विस्तार का क्या होता है? संक्षेप होता है, जबकि मौखिक का क्या होता है? लिखित। और अनाथ का क्या होता है? सनाथ। अनाथ का क्या होता है? सनाथ। और सकारात्मक का नकारात्मक होता है। सृष्टि का क्या होता है? प्रलय होता है। विपत्ति का संपत्ति होता है। विपत्ति का क्या होता है? संपत्ति होता है। और दक्षिण का वाम होता है। धुत का अंधकार होता है। धुत का, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। धुत, धुत का जो है, एक सेकंड, धुत का अंधकार, ठीक, अंधकार होता है, ये ध्यान रखिएगा। आचार का अनाचार होता है। आचार का क्या होता है? अनाचार होता है। निंदनीय का वंदनीय होता है। निंदनीय का क्या होता है? वंदनीय होता है, ठीक। उपद्य, उपत्यका, उपत्यका, उपत्यका का अधित्यपा, उपत्यका का आदित्यका, ठीक। दिवस का विभावरी, दिवस का क्या होता है? विभावरी होता है। आकलन का विकलन होता है, आकलन का क्या होता है? विकलन। जबकि चिरायु का क्या होता है? अल्पायु, चिरायु का क्या होता है? अल्पायु होता है। और आधार का निराधार, आधार का क्या होता है? निराधार होता है। इप्सित का अनिप्सित होता है, इप्सित का अनिप्सित। स्वजाति का विजाति होता है। श्री गणेश का इतिश्री होता है। इसी तरह एसड़ा है, एसड़ा ध्यान रखिएगा, निष्काम हम बताए हैं, जीवन का मरण होता है और विराट का क्षुद्र होता है, ठीक। स्पृशय अस्पृश्य होगा, ठीक। स्पृश्य ना स्पृश्य है, ठीक। स्पृश्य का ये ये नहीं रहेगा, स्पृश्य का क्या होगा? अस्पृश्य। गौरव का क्या होता है? लाघव। आयात का निर्यात ऊपर बता है। अनुग्रह का होता है दंड या कोप या विग्रह। जारज का होता है औरस। और मर्सिड का रुच, मर्सिड का क्या होता है? और स्वर्ग का नरक होता है, ठीक। चलिए अभ्यास सेट हम लोग चार देखते हैं, अभ्यास सेट चार देखते हैं। <clears throat> जैसे लिखा है संश्लेषण, संश्लेषण का क्या होता है? विश्लेषण। क्या होता है? विश्लेषण। अति का क्या होगा? न्यून। अति का क्या होता है? न्यून। ग्रहण का क्या होगा? त्याग। ग्रहण का त्याग। जबकि सरल का क्या होता है? कठिन। सूक्ष्म का स्थूल, सूक्ष्म का स्थूल। और तमस का क्या होता है? सात्विक। तमस का सात्विक। इसी तरह अधुनातन का प्राचीनतम होता है। अधुनातन का क्या होता है? प्राचीनतम। अमावस्या का क्या होता है? पूर्णिमा। भोगी का योगी होता है, जबकि आदर का अनादर होता है और एक का अनेक होता है, ठीक। श्याम का श्वेत होता है, श्याम मतलब सांवला, श्वेत मानव सफेद। प्रस्थान का आगमन होता है, प्रस्थान का क्या होता है? आगमन। इसी तरह अस्पष्ट का क्या होता है? अस्पष्ट। अस्पष्ट का क्या होता है? अस्पष्ट। इहलोक का परलोक, इहलोक का अपोजिट परलोक। कठोर का क्या होता है? कोमल होता है। उत्तीर्ण का अनुत्तीर्ण होता है, उत्तीर्ण का क्या होता है? अनुत्तीर्ण। प्रदान का आदान, आदान प्रदान आप लोग कहते हैं ना, इसी तरह। उदय का अस्त होता है। अधोगामी ऊर्ध्वागामी होता है, अधोगामी का क्या होगा? ऊर्ध्वागामी। अगम का सुगम होता है, अगम का क्या होता है? सुगम होता है। और मर्सिड का रुच होता है, अभी ऊपर बताए हैं मर्सिड का क्या होता है? रुच होता है। ऐसे परोक्ष का होता है अपरोक्ष, क्या होता है? अपरोक्ष। इसी तरह शत्रु का होता है मित्र, शत्रु का क्या होता है? मित्र होता है। गुप्त का क्या होता है? प्रकट, गुप्त का क्या होता है? प्रकट होता है। जबकि नौकर का मालिक, ठीक। और पतन का उत्थान होता है और बहुमत का अल्पमत होता है। लौकिक का अलौकिक होता है। पराधीन का स्वाधीन होता है, पराधीन का क्या होता है? स्वाधीन होता है। कर्मठ का अकर्मठ होता है। और दयालु का निर्दय होता है, दयालु का क्या होता है? निर्दय। और प्रशंसक का निंदक होता है, प्रशंसक का क्या होता है? निंदक। <clears throat> इसी तरह पक्ष का क्या होता है? विपक्ष। पक्ष का क्या होता है? विपक्ष होता है। जबकि प्रवृत्त का होता है निर्वृत्त, प्रवृत्त का क्या होता है? निर्वृत्त होता है। और मान का क्या होता है? अपमान। और सार्थक का क्या होता है? निरर्थक। और जीवित का मृत होता है, जीवित का क्या होता है? मृत होता है। आरंभ का क्या होता है? अंत। आरंभ का क्या होता है? अंत होता है। और निरोग का क्या होता है? रोग। निरोग का रोग। इसी तरह लजीला का बेशर्म, और आरूढ़ का अनारूढ़ होता है, रूढ़ आरूढ़ का अनारूढ़। निष्पाप का होता है पाप और छली का निश्चल होता है। अंतरंग का होता है बहिरंग, क्या होता है? बहिरंग। इसी तरह दानव का होता है मानव अपोजिट, दानव का अपोजिट मानव, और महात्मा का अपोजिट दुरात्मा होता है, ठीक। जैसे महान आत्मा और दुरात्मा मतलब दुष्ट आत्मा। विषम का होता है सम, सम विषम। नीरस का सरस, नीरस का सरस। आस्तिक का नास्तिक, अस्थिर का स्थिर होता है, ठीक, अस्थिर का स्थिर। और विपन्न का क्या होता है? संपन्न। विपन्न का क्या होता है? संपन्न होता है। उदात्त का अनुदात होता है, ठीक। और उदार का अनुदार होता है, उदार का क्या होता है? अनुदार। और शुक्ल का क्या होता है? कृष्ण होता है। और कृष्ण का हम बताए हैं, कृष्ण जो है या तो श्यामल का क्या होता है? श्वेत होता है। पाप का पुण्य होता है जबकि बद्ध का मुक्त होता है। इसी तरह संस्कृत का असंस्कृत होता है, संस्कृत का क्या होता है? असंस्कृत। और घृणा का क्या होगा? प्रेम। इसी तरह निर्माण का विनाश होता है और आदरणीय का अनादरणीय होगा। <clears throat> पराजय का होता है विजय और भूषण का होता है दूषण या कुभूषण, ठीक। भूषण का क्या होता है? दूषण या कुभूषण, ठीक। महायोगी का महाभोगी होगा, जैसे योगी का भोगी होता है वैसे महा लग के महायोगी और महाभोगी। वरदान का क्या होता है? अभिशाप होता है। संगठित का असंगठित होता है। हानिप्रद का लाभप्रद होगा और औपचारिक का अनौपचारिक होगा। अनभिज्ञ का अभिज्ञ होगा, अनभिज्ञ का क्या होगा? अभिज्ञ होगा। इसी तरह ऐश्वर्य का अनैश्वर होगा, ऐश्वर्य का क्या होगा? अनैश्वर होगा। और भौतिक का आध्यात्मिक होता है, भौतिक का क्या होता है? आध्यात्मिक। जागृत का सुसुप्त होता है, जागृत का क्या होता है? सुसुप्त होता है। राग का द्वेष होता है, राग का क्या होता है? द्वेष। और करुण का निष्ठुर होता है, करुण का क्या होता है? निष्ठुर। और उत्तम का अनुत्तम होता है, उत्तम का क्या होता है? अनुत्तम। जैसे जागृत का सुसुप्त होता है, इसी तरह राग का द्वेष होता है और करुण का निष्ठुर होता है, विवेकी का अविवेकी होता है और महान का तुच्छ होता है, ठीक। अब निर्भीक, निर्भीक मतलब जो डरे ना हो, भयभीत मतलब जो डरा हुआ हो। मधुर, कटु और उच्छ्वास का निश्वास, ठीक। निश्वास मतलब नाक से लिया गया सांस, उच्छ्वास मतलब जो मुख से लिया जाता है, जमाई जिसको बोलते हैं। महल का होता है झोपड़ी, नगर का ग्राम होता है। पर्णकुटी प्रसाद या राजमहल, देखिए प्रसाद जो है, प्रसाद ये प्रसाद मत समझिए आप, प्रासाद है, ये राजमहल का पर्यायवाची है, ठीक। तो अगर हम कुटी बोलें तो पर्णकुटी, तो उसका पर्णकुटी मतलब पत्तों से बनी हुई कुटिया। तलवार, तलवार का होता है ढाल, और देवता का असुर होता है जबकि समर्थन का विरोध होता है। इसी तरह राम का रावण और राष्ट्र प्रेम का राष्ट्रद्रोह होता है, अनुज का अग्रज होता है और घना का विरल होता है, आशा का निराशा होता है, आवरण का अनावरण होता है, उद्यम का आलस्य होता है और उद्यमी का निरुद्यम होता है। देखिए अगर उद्यम आ जाए तो उद्यम का आलस्य होगा, ठीक, आलस्य। लेकिन अगर उद्यमी आ जाए, उद्यमी, तो उद्यमी का अनुद्यमी नहीं होगा, इसका होगा क्या? उद्यमी का उद्यमी, उद्यमी का मतलब होता है परिश्रमी। क्या होगा? परिश्रमी। परिश्रमी का उल्टा आप बना लीजिए तब। उद्यम का होता है आलस, जबकि उद्यमी का उल्टा होता है <clears throat> परिश्रमी का उल्टा जो होगा, ठीक। आप लोग निकालिएगा। प्राची का प्रतीची होगा, प्राची मतलब पूर्व, प्रतीची मतलब पश्चिम, ठीक। अब हम लोग अन्य महत्वपूर्ण विलोम शब्द पे चलते हैं। अब इसके पहले हमने प्रैक्टिस सेट अपना कर लिया। कितने प्रैक्टिस सेट कर लिए आप लोगों ने देख लिया। हमारे प्रैक्टिस सेट चार, और चार में एक में तीन है, तो चार का मतलब हम लोग चार तीन बारह, बड़ा प्रैक्टिस सेट कर लिए। अब हम लोग आगे देखते हैं अपना क्या अगला विलोम। अगला विलोम देखते हैं, इसमें क्या होगा? अल्प। अल्प का क्या होता है? अति। अल्प का अति या दीर्घ। अल्प मतलब होता है कम और अति या दीर्घ मतलब होता है ज्यादा। अमर का मत मर्त्य होता है। अमर का क्या होता है? अल्पसंख्यक का बहुसंख्यक। अंत का होता है आदि। आदि का मतलब होता है शुरुआत और अंत का मतलब होता है खत्म। अनुज का अग्रज होता है। अंतरंग का बहिरंग। अनित्य का नित्य होता है। अनित्य क्या क्या होता है? नित्य होता है, ठीक। अनित्य का क्या होगा? नित्य होगा। अदृश्य का दृश्य होगा। अदृश्य का दृश्य होगा। अल्पज्ञ का बहुज्ञ होगा। अल्पज्ञ का क्या होता है? बहुज्ञ होता है। जबकि असीम का ससीम होता है। असीम का क्या होता है? ससीम। इसी तरह अभिमानी का निरभिमानी, ठीक। और अंतर्द्वंद का बहिर्द्वंद होगा, ठीक। अर्श का होता है फर्श और अंतिक, अंतिक का होता है दुरांतिक। इसी तरह अहंकार का अनअहंकार, अनअहंकार, ठीक। अनुरूप का अन अनुरूप, ठीक। अननुरूप, अनुरूप का अननुरूप, ध्यान रखिएगा, ये ध्यान रहे। अनुरूप का अननुरूप, अहंकार का अनहंकार, ठीक। अभिसरण का अपसरण होता है, ठीक। इसी तरह अपेक्षित का उपेक्षित होता है या अनपेक्षित होता है, ठीक। अनुग्रह का दंड या कोप होगा और आकांक्षा का अनाकांक्षा होगा, ठीक। और आनंद का विषाद या शोक होता है। और इसी तरह आविर्भूत का तिरोभूत या तिरोहित होता है। जैसे आविर्भाव का तिरोभाव होता है, इसे आविर्भूत का तिरोभूत या तिरोहित होता है। आज्ञा का अवाज्ञा होता है और आप्त का अनाप्त होता है, ठीक। आदिष्ट का निषिद्ध होता है। आदिष्ट मतलब आदेश जहां हुआ हो और निर्दिष्ट का मतलब जहां मना हो। आदान का प्रदान और आधार का निराधार होता है, जिसका आधार हो जिसका कोई आधार ना हो। आरंभ का समाप्त होता है, जैसे आदि का अंत होता है इसी तरह जैसे अंत का आदि होता है इसी तरह आरंभ का समाप्त। आजादी का गुलामी होता है, जबकि आर्द्र का शुष्क या अनार्द्र होता है, ठीक। आकीर्ण का विकीर्ण होता है। आकीर्ण का क्या होता है? विकीर्ण होता है। इच्छा की अनिच्छा होती है। इच्छा का क्या होता है? अनिच्छा होता है। और इच्छित का अनिच्छित होता है। इच्छित का क्या होता है? अनिच्छित। इष्ट का अनिष्ट होता है। इष्ट का क्या होता है? अनिष्ट होता है। इंसान का हैवान और इति का अथ। इति का क्या होता है? अथ होता है।
आगे देखते हैं, आगे हमारा है अंतर्मुखी। अंतर्मुखी का क्या होता है? बहिर्मुखी। अंतर्मुखी का बहिर्मुखी। अतिथि का होता है अतिथेय, क्या होगा? अतिथेय। अधोमुखी का ऊर्ध्वमुखी, क्या होता है? ऊर्ध्वमुखी। अधोगामी का ऊर्ध्वगामी होता है, क्या होता है? ऊर्ध्वगामी। और अनुरक्ति का क्या होगा? विरक्ति होता है, ठीक। अद्यतन का अनद्यतन या पुरातन, अधिष्ठित का अनधिष्ठित, ठीक। अर्जित का अनर्जित होता है, जबकि अर्पण का ग्रहण होता है, ठीक। और अर्वाचीन का क्या होता है? प्राचीन। अर्वाचीन का क्या होता है? प्राचीन। और अल्पकालीन का क्या होता है? दीर्घकालीन। अल्पकालीन का क्या होगा? दीर्घकालीन, ठीक। एक मिनट रुकिए, पानी पी लें। हम्म। अब देखिए अल्पकालीन का क्या होता है, <clears throat> देखते हैं हम लोग। अल्पकालीन क्या होता है? दीर्घकालीन, ठीक। इसी तरह अल्पायु का क्या होगा? चिरायु। और अद्य क्या क्या होगा? अनद्य होता है। अद्य का क्या होता है? अनद्य होता है। ऐसे अनुनासिक का निरनुनासिक होता है और अदोष का क्या होता है? सदोष, ठीक। ऐसे ही देखें आत्मी का परकीय होता है, क्या होता है? परकीय, ठीक। और आग का क्या होता है? पानी। आग का क्या होता है? पानी होता है। आनंद का क्या होता है? शोक। और आर्य का अनार्य। इसी तरह आवर्तक का अनावर्तक होता है और आस्तिक का नास्तिक, ठीक। आदरणीय का अनादरणीय होता है। आक्रमण का प्रतिरक्षा होता है। आक्रमण और प्रतिरक्षा, जैसे कोई आक्रमण करे और प्रतिरक्षा का मतलब कोई अपनी बचाव करे। इसी तरह आरूढ़ का होता है अनारूढ़। आरूढ़ का क्या होता है? अनारूढ़ होता है। आडंबर का होता है सादगी। आलसी का होता है कर्मठ या कर्मण्य। क्या होगा? कर्मठ या कर्मण्य। आदृत का अनादृत, आदर का अनादर होता है। आत्मविश्वास का आत्मसंशय होता है। आकाश का पाताल होता है। ईश्वर का होता है जीव और ईशान का क्या होता है? नैऋत्य। ईद का मुहर्रम और ईहा का अनिहा। ईहा का अनिहा, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इप्सित का अनिप्सित होता है और जबकि उद्गम का क्या होता है? विलय। और उद्यम का निरुद्यम होता है। उद्यम का क्या होता है? निरुद्यम। और उपमेय का अनुपमेय होता है या उपमान होता है। उत्थान का पतन होता है। उन्मेष का निमिष या निमेष होता है। इस तरह उन्मीलन का निमीलन होता है। उन्मीलन का क्या होता है? निमीलन। और उन्मत्त का स्थिरचित होता है। उन्मत्त का स्थिरचित होता है। उत्तर का दक्षिण या निरुत्तर होता है। उत्तर का क्या होता है? दक्षिण या निरुत्तर। और ऊंचा का नीचा होता है, जबकि उद्विग्न का निश्चित होता है। उद्विग्न का निश्चित होता है, ठीक। आगे हम लोग देखते हैं। <clears throat> आगे हमारा है उपेक्षा का क्या होता है? अपेक्षा। उपेक्षा का क्या होता है? अपेक्षा होता है, जबकि आघोष का सघोष होता है। पता ही आपको आघोष सघोष। अलभ का लभ या प्राभ्य होगा। अकर्मक का सकर्मक, असूया का अनसूया, असूया का अनसूया, अनुरूप का होता है प्रतिरूप और अवशेष का निशेष।
आरुच का सुरुचि होता है, अरुचि का सुरुचि, ठीक। मिटा दे रहे हैं आप लोगों को देखने में हो सकता है फिर से देखें तो अरुच का क्या होगा? सुरुचि होगा। अंधेरा का क्या होगा? उजाला। और अवेच्छा का अन्वेच्छा होता है, अवेच्छा का क्या होता है? अन्वेच्छा होता है। अस्तित्व का अनस्तित्व होगा, क्या होगा? अनस्तित्व होगा। इसी तरह आगामी का प्रागामी होता है, प्रागामी होता है। आग्रह का दुराग्रह होता है, आग्रह का दुराग्रह। आस्था का अनास्था होता है। आहत का अनाहत होता है, ठीक। आलोक का तमस या तिमिर होता है। अवरोहण का अवरोहण होता है, आरोहण का अवरोहण। आक्रामक का आक्रामित होता है, आक्रामक का आक्रामित। आत्मनिर्भर का अनुजीवी या परजीवी होता है। आकर्षण का विकर्षण होता है और आध्यात्मिक का भौतिक होता है और अभ्यंतर का बाह्य होता है, ठीक। हम देखिए ऐसे निशान लगाते चलेंगे, ये आप लोगों को गोला नहीं बनाएंगे, जिससे आप लोगों को बाद में पढ़ने में आसानी हो। उत्कर्ष का क्या होता है? अपकर्ष होता है। उपसर्ग का प्रत्यय, उपकार का अपकार होता है और उन्मुख का विमुख होता है, जबकि उद्धत का विनत होता है, ठीक। उद्धत का विनत और अनुद्धत दोनों होता है, ठीक। अनु अनुउद्धत, ठीक, ये दोनों होता है। इसको हम अभी बताए हैं, आप लोग ऊपर देख लीजिएगा। उन्नयन का अवनयन होता है, जबकि उर्वर का अनुर्वर होता है या बंजर होता है या ऊसर होता है। उद्यमी का निरुद्यम होता है, देखिए उद्यमी का निरुद्यम होता है, ठीक। उदय का <coughs> अस्त होता है। उपादेय का अनुपादेय होता है, क्या? अनुपादेय। और उदार का अनुदार होता है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। अगला हमारा है जैसे क्या है, उत्पत्ति का विनाश होता है। उत्पत्ति का क्या होता है? विनाश होता है। इसी तरह ऊष्मा का शीतलता होता है। ऊष्मा का क्या होता है? शीतलता होता है। ऊर्ध्व का अध होता है। ऊर्ध्व का क्या होता है? अध होता है। ऊर्ध्वगामी का अधोगामी, ऊर्ध्वगामी का क्या होता है? अधोगामी होता है। और ऋत का अनृत होता है। ऋत का क्या होता है? अनृत होता है। ऋणात्मक का धनात्मक। ऋषि ऋष रिद्धि, रिद्धि मतलब जो भरपूर भरा हुआ हो, और विपन्न मतलब खाली। ऋणग्रस्त ऋणमुक्त होगा। एड़ी का होता है चोटी, एड़ी का मतलब <coughs> नीचे और चोटी का मतलब, चोटी का मतलब ऊपर। एकाधिकार अनेकाधिकार होता है। एकांगी का क्या होता है? सर्वांगीण। एकांगी का क्या होता है? सर्वांगीण होता है, ठीक। इसी तरह एकत्र का विकीर्ण, एकत्र का क्या होता है? विकीर्ण, ठीक। इसी तरह एक श्रुत का बहुश्रुत होता है, एक श्रुत का बहुश्रुत, एक निष्ठ का सर्वनिष्ठ होता है। ऐसे कर्मठी का आलसी होता है और कृत्रिम का स्वाभाविक होता है। कृत्रिम का क्या होता है? स्वाभाविक होता है। खंडन का मंडन, खंडन का मंडन। खरा का क्या होता है? खोटा। खिलना, खिलना का मुरझाना, क्या होगा? मुरझाना। खगोल का भूगोल और गृहस्थ का ब्रह्मचर्य संन्यासी होता है। गत का अगत होता है। गत का क्या होता है? अगत होता है। जबकि गद्य का क्या होता है? पद्य होता है। गणतंत्र का राजतंत्र होता है। गुरुत्व का लघुत्व होता है, जैसे गुरु का लघु होता है, ठीक।
गूढ़ का प्रगट होता है, जबकि गति का अवरोध होता है, ग्रस्त का मुक्त होता है, ठीक। इसी तरह ज्येष्ठ का होता है कनिष्ठ और ज्योति का तम होता है, ज्योति का तम और ज्योतिर्मय का तमोमय और ज्वार का भाटा होता है, जागृत का सुसुप्त होता है, जबकि जड़ का होता है चेतन और झंकृत का होता है निस्तब्ध, झंकृत का और जड़ का चेतन और झंकृत का निस्तब्ध होता है। झोपड़ी का महल होता है, ठोस का तरल होता है, ठीक, सोट का, ठोस का क्या होता है? तरल होता है, जबकि ढंग का कुढंग होता है, ढंग का क्या होता है? कुढंग होता है। इसी तरह ढाढ़स का त्रास होता है, ढाढ़स का क्या होता है? त्रास। और ढीठ का विनम्र होता है, ढालू का समतल होता है और तरुण का वृद्ध होता है, जबकि तन्वी का क्या होता है? स्थूल होता है, ठीक। इसी तरह एसड़ा का, एसड़ा का क्या होता है? अनैसड़ा। और एक का क्या होता है? अनैक। एक का क्या होता है? अनैक होता है। और ऐश्वर का अनैश्वर होता है, ऐश्वर का क्या होता है? अनैश्वर होता है। और ऐहिक का परलौकिक या दैविक होता है, ऐहिक का क्या होता है? परलौकिक या दैविक होता है। और ऐतिहासिक का अनैतिहासिक होता है, ऐतिहासिक का क्या होता है? अनैतिहासिक होता है। ओजस्वी का निस्तेज होता है, ओजस्वी का क्या होता है? निस्तेज होता है। ओछा का क्या होता है? गंभीर। ओछा का क्या होता है? गंभीर। इसी तरह ओत प्रोत का विहीन होता है, ठीक। ऐतिहासिक का अनैतिहासिक जैसे है, इस तरह ऐहिक का परलौकिक बताए ना, ओत प्रोत का विहीन होगा। औरस का क्या होता है? दत्तक, औरस का दत्तक। औचित्य का अनौचित होता है, औपचारिक का अनौपचारिक होता है, औदार्य का अनौदार्य होता है, कर्कश का कोमल होता है, कच का अकच और कदाचित का निश्चित होता है। जैसे अथित, अथित का क्या होता है? विकीर्ण। और इसी तरह गुप्त, गुप्त का प्रगट, गौरव का होता है लाघव और घोष सघोष का निर्घोष या अघोष होता है। घटाना का बढ़ाना होता है, घात का प्रतिघात होता है, ठीक। घरेलू का बाहरी या वन्य होता है। इसी तरह चतुर का मूढ़ होता है और चोर का साधु होता है, चर्चित का अचर्चित होता है और चांचल का अस्थैर्य होता है। क्या होता है? चंचल का, चांचल का अस्थैर्य, अस्थैर्य का चंचल, ठीक है। मिटा देते हैं जिससे देखने में आसानी हो आप लोगों को। चंचल का स्थिर होता है, ठीक। चेतना का, चेतना का होता है अचेतन, चेतना का क्या होता है? अचेतन। और चाटुकार का क्या होता है? स्वाभिमानी। और चिरंतन का क्या होता है? नश्वर, ठीक। इसी तरह तंद्रा, तंद्रा का क्या होता है? जागरण, तंद्रा का क्या होगा? जागरण, ठीक। तृष्णा का क्या होता है? वितृष्णा या अतृष्णा, ठीक। तृष्णा का क्या होगा? वितृष्णा या अतृष्णा। तृषा का तृप्त होगा, तृषा का क्या होगा? तृप्त होगा। तीक्ष्ण का कुंठित या मंद होगा। इस तरह तेजस्वी का निस्तेज होगा, ठीक। तृप्त का अतृप्त होगा, तृषा का तृप्ति होगा, ठीक। तर्कपूर्ण का तर्कहीन होगा, तामसिक का सात्विक होगा, तामसिक का क्या होगा? सात्विक। इसी तरह त्याज्य का भोग होता, त्याज्य का क्या होगा? भोग। थल का क्या होगा? नभ होगा, थल का नभ। और दयालु का निर्दयी होता, और दानी का कृपण होगा, दानी का कृपण होता, और दीर्घायु का अल्पायु होगा, और देह का विधेय हो, विदेह होता, ठीक।
इसी तरह काला का क्या होता है? सफेद। काला का क्या होता है? सफेद होता है। और क्रोध का क्षमा या प्रेम होता है। कीर्त का अपकीर्त होता है। कीर्त का अपकीर्त और कृतज्ञ का कृतघ्न होता है। कृतज्ञ का कृतघ्न होता है। और करुण का निष्ठुर होता है। करुण का निष्ठुर होता है। और कृष्ण का शुक्ल होता है। कुलदीप का कुलांगर होगा। क्या होगा? कुलांगर। कुलदीप का कुलांगर। कल्पनातीत का कल्पनीय होगा। कलयुग का सतयुग होगा। कर्मठ का आकर्मठ होगा। ऐसे छल का होता है निश्चल। छल का क्या होता है? निश्चल। और छाया का, छाया का क्या होता है? आतप। क्या होता है? आतप। ठीक। और छिन्न का संलग्न होता है। छिन्न का क्या होता है? संलग्न। और छां का क्या होता है? धूप। और जमीन का क्या होता है? आसमान। जन इता, जन इता का होता है जन इत्री। ठीक। झूठा का, झूठा का क्या होता है? कोरा। देखा है, कोरा कागज नहीं कहते हैं। कोरा कागज का मतलब एकदम खाली कि बिना कुछ भी ना हो। जागरण का होता है निद्रा, जंगम का स्थावर और जागृत का सुप्त होता है। ठीक। ऐसे ही देय का अदेय होता है और देन का लेन होता है। दास का स्वामी होता है, दिव्य का अदिव्य होता है। ठीक। दुष्प्राप्य, दुष्प्राप्य का सुप्राप्य होगा। ठीक। दृश्य का अदृश्य होता है और यादृश्य का अनादृश्य होता है, अन्यादृश्य। ठीक। यत्र का तत्र होता है, यत्र का तत्र होता है। युक्त युक्त का युक्तहीन होता है और युद्ध का शांति होता है। ऐसे ही आगे हम लोग देखते हैं। <clears throat> हमारा द्वंद्व है, द्वंद्व का क्या होता है? मेल। द्वंद्व का क्या होता है? मेल होता है। देवता का क्या होता है? राक्षस। देवता का राक्षस। दूर का पास, दूर का क्या होता है? पास। और दीवा का क्या होता है? रात्रि होता है। धवल का होता है श्याम, धवल का क्या होता है? श्याम। और धैर्य का अधैर्य होता है। धैर्य का क्या होता है? अधैर्य होता है। धृष्ट का विनीत होता है। धृष्ट का क्या होता है? विनीत होता है। और धीरता का अधीरता होता है। धवल का श्याम होता है, दीवा का रात्रि होता है। ठीक, याद रख लीजिएगा। इसी तरह धृष्ट का विनीत होता है और धीरता का अधीरता होता है। धरा का गगन होता है। धरा का क्या होता है? गगन। नश्वर का अनश्वर होता है। नैसर्गिक का कृत्रिम होता है। नैसर्गिक का क्या होता है? कृत्रिम। न्यून का अधिक होता है। निर्दोष का सदोष होता है। निर्दोष का सदोष। और निर्माण का विनाश या विध्वंस। इसी तरह निर्मल का मलिन, निर्मल का मलिन। पालक का घालक या संघारक होता है। इसी तरह पूर, पुरोगामी, पुरोगामी का पश्चगामी। प्रधान का गौड़ होता है। प्रवृत्त का निर्वृत्त होता है। प्रवृत्त का क्या होता है? निर्वृत्त होता है। और दंड का क्या होता है? पुरस्कार। दंड का पुरस्कार होता है। और पराधीन का क्या होता है? स्वाधीन। और पूर्वकालीन का होता है उत्तरकालीन। पूर्वकालीन का क्या होगा? उत्तरकालीन। और प्रधान का क्या होगा? सहायक। और प्रकाश का क्या होता है? अंधकार होता है। जबकि प्रोत्साहित का होता है हतोत्साहित। प्रशंसक का होता है निंदक। प्रशंसक का क्या होता है? निंदक। प्राचीन का अर्वाचीन या आधुनिक होता है। पूर्णता का अपूर्णता या अभाव होता है। ठीक। पौष्टिक का अपौष्टिक होता है और पराधीन का स्वाधीन होता है।
इसी तरह भ्रांति का होता है निर्भ्रांत, भ्रांत का निर्भ्रांत होता है। और भक्ष्य का अभक्ष्य होता है, भक्ष्य का क्या होगा? अभक्ष्य होगा। और भाई का बहन होता है, भिज्ञ का अनभिज्ञ होता है, ठीक। भूषण का कुभूषण होता है, भौतिक का आध्यात्मिक होता है और मीठा का कड़वा होता है। इसी तरह मूक का वाचाल, मौन का मुखर होता है, मोक्ष का बंधन होता है और मनसा कर्मणा, मनसा का कर्मणा और मंथर का क्षिप्र होता है, मंथर का क्षिप्र, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, भूल जाता है जल्दी। मलिन का निर्मल होता है, मोम का पत्थर होता है और मनस्वी का प्रमादी होता है, मनस्वी का क्या होता है? प्रमादी, ठीक। आगे हम लोग देखते हैं अगला हमारा, इसे नित्य है, नित्य का अनित्य होता है, नित्य का क्या होता है? अनित्य होता है। इसी तरह निषिद्ध का विहित होता है, निषिद्ध का विहित होता है, निर्दय का सदय होता है, निर्दय का सदय होता है और निर्लज का सलज्ज होता है, निर्लज का सलज्ज होता है। निंदा का प्रशंसा होता है, निंदा का क्या होता है? प्रशंसा। और नीरस का सरस, नीरस का क्या होता है? सरस होता है। नित्य का अनित्य होता है, नित्य का क्या होता है? अनित्य होता है, ठीक। और नगद का क्या होगा? उधार, नगद का क्या होगा? उधार होगा। और नर का क्या होता है? नारी, नर का क्या होगा? नारी होगा। और नवीन का प्राचीन होगा, ठीक। और निरामिष का सामिष या आमिष होता है। नत का उन्नत होता है, नत का क्या होगा? उन्नत। नेकी का बदी होता है, निष्पाप का पाप होता है, निद्रा का अनिद्रा या जागरण होता है, ठीक। ऐसे ही प्रफुल्ल का म्लान होता है और प्रतिकूल का अनुकूल होता है। प्रस्फुटन का होता है मुकुलन, प्रस्फुटन का मुकुलन होता है और पाणी का पाद होता है, पाणी का क्या होता है? पाद होता है। पौरुषे का स्त्रैण होता है, स्त्रैण होता है, जबकि प्रत्यय का क्या होता है? उपसर्ग। और प्रमत्त का अमत्त होता है, प्रमत्त का अमत्त। पर्वत का क्या होगा? सागर। पाप का क्या होता है? पुण्य होता है, पाप का क्या होता है? पुण्य होता है। और पश्चिम का क्या होगा? पूरब होगा, पश्चिम का क्या होगा? पूरब होगा। प्रमोद का आमोद होगा और पोषक का शोषक, पक्ष का विपक्ष, फूल का कांटा और बंधुत्व का शत्रुत्व होगा। जैसे मनुज का होता है दनुज, ममता का, जैसे मानव का दानव होता है वैसे मनुज का दनुज होता है, ठीक। ममता का निष्ठुरता होता है, मनुष्यता का पशुता होता है, ठीक। मानव का दानव, मिथ्या का सत्य होता है, मेहनती का आलसी होता है। इसी तरह मानवीय का होता है अमानवीय, ठीक। मानवता का निष्पक्षता या अमानवता होता है, यश का अपशय होता है और यथार्थ का कल्पित होता है। योगी का क्या होता है? भोगी। रुग्ण का होता है स्वस्थ, रुग्ण का क्या होगा? स्वस्थ होगा। और राष्ट्र प्रेम का राष्ट्रद्रोह। इसी तरह राजा का क्या होता है? रंक होता है, ठीक। राजतंत्र का लोकतंत्र या प्रजातंत्र होता है। आगे देखते हैं हम लोग, नूतन का क्या होता है? पुरातन। नूतन का क्या होता है? पुरातन होता है। नख का सिख होता है और नौकर का होता है मालिक। प्राची का प्रतीची अभी ऊपर बताएं। प्रलय का सृष्टि होता है। छीड़ का अपुष्ट, छीड़ या पुष्ट का क्या होता है? पुष्ट होता है, ठीक। पावन का अपावन होता है। और अग्रभाग का पृष्ठ भाग होगा। पैना का भोथरा, पैना का क्या होगा? भोथरा। बंधुत्व का क्या होगा? शत्रुत्व। बाढ़ का होगा सूखा, भला का बुरा होता है, बर्बर का होता है सभ्य, बहुमत अल्पमत होता है, भगवान का शैतान, भगनी का भ्राता होता है, भय का निर्भय होता है। और इसी तरह भेद का अभेद होता है और भंजक का क्या होगा? योजक। भंजक माने तोड़ने वाला, योजक माने जोड़ने वाला। राजतंत्र का होता है लोकतंत्र या प्रजातंत्र। रथ का विरत होता है, रथ का क्या होता है? विरत होता है। ऐसे रचना का ध्वंस होता है, रचना का क्या होगा? ध्वंस। रिक्त का पूर्ण होता है, राजा भोज गंगू तेली। राम का रावण होगा, रजीला का बेशर्म होगा, लजीला का क्या होगा? बेशर्म होगा। लिप्त का निर्लिप्त होता है, लिप्त का निर्लिप्त होता है। लावण्य का माधुर्य होता है, लावण्य का मतलब जो खट्टा हो, लवड़ी हो, और माधुर्य का मतलब मीठा, और वंध्या का मतलब उर्वरा होता है। ठीक, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। अभी आगे हमारा तो हम लोग कहाँ थे? ठीक, यहाँ वर का क्या होता है? वधु। ठीक, चलिए ऊपर कर देते हैं इसको हम। <clears throat> वर का क्या होता है? वधु। ठीक, वसंत का क्या होता है? पतझड़। जबकि वांछित का क्या होता है? अवांछित। और वांछनी का क्या होता है? अवांछनी। ठीक, वादी का प्रतिवादी होता है और विजाति का स्वजाति होता है। विजाति का क्या होता है? स्वजाति। और विवाद का क्या होता है? निर्विवाद। विवाद का क्या होता है? निर्विवाद। वरदान का अभिशाप होता है। विभव का पराभव होता है, विभव का पराभव। और विपुल का, विपुल का क्या होता है? अल्प होता है, विपुल का अल्प। और विनीत का घृष्ट, विनीत का क्या होता है? घृष्ट होता है। और विस्तारण का होता है संक्षेपण, विस्तारण का क्या होता है? संक्षेपण होता है। ठीक, इसके बाद हम लोग देखते हैं श्लाघा, श्लाघा का क्या होता है? निंदा। इसी तरह श्लील का क्या होता है? अश्लील। श्यामल का गौर होता है। ठीक, और शीतल या शीत, शीत का क्या होगा? ग्रीष्म या उष्ण होता है। श्वास का उच्छ्वास होता है। शुभ का अशुभ होता है, शुभ का क्या होता है? अशुभ होता है। शोभन का अशोभन होता है, शोभन का क्या होता है? अशोभन होता है। हत का आहत होता है, हत का क्या होता है? आहत होता है। कि हस्ती का क्या होता है? नेस्ती, हस्ती का क्या होता है? नेस्ती होता है। हाथी का हथनी या चींटी होता है, हाथी का क्या होता है? हथनी या चींटी। ठीक, इसी प्रकार हर्ष का विषाद होता है, हरा का सूखा होता है और हस्व का दीर्घ होता है। ऐसे सुदूर का सन्निकट होता है, सुदूर का क्या होता है? सन्निकट। जबकि सुधा का गरल होता है और सृजन का विनाश होता है, संश्लिष्ट का विलिष्ट विश्लिष्ट होता है। ठीक, और सुमित का कुमति, सुमति का कुमति होता है, जबकि सरल का कठिन और सम का विषम, संकीर्ण का विस्तीर्ण होता है, संशय का निश्चय होता है। ठीक, और सजल का निर्जल होता है, जबकि सत्कार का तिरस्कार होता है और सापेक्ष का निरपेक्ष होता है।
आगे देखते हैं विख्यात, विख्यात का क्या होता है? कुख्यात, विख्यात का कुख्यात। विस्मरण का अस्मरण होता है, विस्मरण का अस्मरण। और विकास का हास होता है, विकास का क्या होता है? हास होता है। और विशाल का क्षुद्र होता है, विशाल का क्षुद्र होता है। और विपत्ति का संपत्ति होता है, विपत्ति का संपत्ति होता है। और विस्तृत का संक्षिप्त होता है, विस्तृत का क्या होता है? संक्षिप्त होता है। जबकि विच्छिन्न का अविच्छिन्न होता है, ठीक। इसी तरह चलिए हम इसको मिटा देते हैं, आप लोगों को ऐसे देखिए केवल निशान लगाएंगे, ठीक है, जिससे आप लोगों को देखने में आसानी हो। इसी तरह विज्ञ का अविज्ञ होता है, जबकि विष का अमृत होता है। और विशिष्ट का सामान्य होता है, विधि का निषेध होता है। विद्वान का मूर्ख होता है और विशेष का साधारण, वैमनस्य का सौमनस्य होता है, ठीक, व्यष्टि का समष्टि होता है। इसी तरह हस्व का क्या होता है? हस्व का होता है हास का, हास का रुदन होता है, हास, हस्व का दीर्घ होता है, ठीक। अहित का हित होता है। स्तुति करना और निंदा करना, स्तुति मतलब किसी को बुलाना और निंदा करना मतलब किसी की बुराई करना, ठीक। स्पर्धा का सहयोग होगा, स्वामी का दास होता है, स्वजाति का विजाति होता है, जबकि स्वार्थी का परमार्थी होता है, ठीक। स्थूल का सूक्ष्म होता है, सघन का विरल होता है, सप्राण का निष्प्राण होता है, सप्राण का क्या होता है? निष्प्राण होता है, जबकि सवाल का क्या होता है? जवाब होता है। साम्य का वैषम्य होता है, ठीक। और सर्वांग का विकलांग होता है, सर्वांग का विकलांग। संदेह का सदेह, सदेह का क्या होता है? विदेह, जबकि सांग का अपांग होता है, ठीक। इसी तरह सुधार का होता है बिगाड़, जबकि सुशील का होता है दुशील, ठीक। स्वर्ग का होता है नर्क, ठीक। स्वकीया का परकिया, स्वकीया परकिया मतलब स्व मतलब स्वयं करना और परकिया मतलब किसी पर निर्भर होकर करना, कोई दूसरा करे तो स्वकीया का क्या होगा? परकिया, ठीक। इसी प्रकार संगठित का होता है विघटित, संगठित का क्या होगा? विघटित। नीरस का सरस होता है, नीरस का क्या होता है? सरस। सहमत का असहमत होता है, सहमत का क्या होता है? असहमत होता है। जबकि संकल्प का क्या होता है? विकल्प, संकल्प का क्या होता है? विकल्प। संगठन का क्या होता है? विघटन। और सदाचार का क्या होता है? दुराचार, सदाचार का क्या होता है? दुराचार। स्वर का क्या होता है? व्यंजन होता है। जबकि संयोग का क्या होता है? वियोग, संयोग का वियोग। साधु का असाधु होता है, साधु का। निर्मल का समूल होता है, निर्मल का समूल होता है, ठीक। और जबकि सहयोगी का प्रतियोगी या विरोधी होता है, ठीक। इसी प्रकार शेर का होता है बकरी, शेर का क्या होता है? बकरी होता है, जबकि शब्द का निःशब्द होता है। सामित का उत्तेजित होता है, सामित का क्या होता है? उत्तेजित, उत्तेजित होता है। जबकि शयन का जागरण होता है और शक्ति का क्षीर होता है, क्षीरता, ठीक। सपित का होता है साप मुक्त, सापित जो साप युक्त हो और साप मुक्त हो, ठीक। शालीन का होता है धृष्ट, जबकि शिखर का तल या घाटी होता है। इसी तरह सिख का नख होता है, ठीक। और शिव का पार्वती और श्लिष्ट का अश्लिष्ट होता है। जैसे सामीप्य का क्या होता है? सामीप्य का होता है पार्थक्य। क्या होता है? पार्थक्य। जबकि स्वजन का होता है परजन, और स्याह का होता है सफेद, और साधार का निराधार। ठीक, इसी तरह संगत का होता है असंगत, और सानुग का निर्नुग। क्या होता है? निर्नुग। और सिद्ध का होता है साधक, जबकि संपद का क्या होता है? विपद, और सुकृत का कुकृत होता है। इसी तरह सौम्य का उग्र होता है, जबकि सृष्टि का क्या होता है? प्रलय, प्रलय। ठीक, <clears throat> ऐसे स्वार्थ का निस्वार्थ होता है, जबकि श्री गणेश का इतिश्री होता है। ठीक, श्रीधर का श्रीहत या श्रीहीन होता है, जबकि श्रोता का क्या होगा? वक्ता होगा। श्रव्य का अश्रव्य होगा, श्रद्धा का घृणा या अश्रद्धा, और क्षमा का दंड होता है, जबकि क्षणिक का शाश्वत होता है। त्रिकुटी का भ्रिकुटी होता है, त्रिकुटी का भ्रिकुटी, और ज्ञात का अज्ञात होता है। ठीक, ऐसे ही अब देखिए, अब हम लोग प्रैक्टिस सेट पे आ गए। अपने प्रैक्टिस सेट के लिए आप लोग थोड़ा सा पानी वानी पी लीजिए, फिर हम आप लोगों को प्रैक्टिस सेट करवाते हैं। ठीक, चलिए देखिए, क्वेश्चन जो है हम इसमें करवा देते हैं इसका, और पिछले क्लास का हम क्वेश्चन नहीं करवाए हैं उसका क्वेश्चन हम आप लोगों को बाद में करवा देंगे। अभी इसका हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन। ठीक, सब अब क्वेश्चन पर जब इसको कर ले रहे हैं तो क्वेश्चन प्रैक्टिस कर ही लेते हैं। क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे। जैसे हम लोग पचास पचास का चालीस चालीस का सेट लिए हैं, चालीस चालीस का दो सेट लिए हैं, उसको कर लेते हैं। दो क्या तीन सेट है लगभग, तो तीन सेट का हम कर लेंगे। चलिए तो देखना शुरू करते हैं हम लोग। पहले अभी जो पढ़ाएं वही रहेगा, अलग से नहीं रहेगा, बस उसको बस आप लोगों को देखना ध्यान से। चलिए देखिए शुरू करते हैं हम लोग। एक मिनट रुके रहिए, हम थोड़ा सा पानी पी के सही हो लें थोड़ा सा हम भी, जिससे आप लोगों को प्रैक्टिस सेट करने में आसानी हो। ठीक, चलिए शुरू करते हैं। देखिए <clears throat> पहला हमारा क्या है, निम्नलिखित में से आगमन का विलोम होगा। आगमन का क्या विलोम होगा? आगमन मतलब आना, और गमन मीन्स जाना, और प्रस्थान मीन्स, देखिए आगमन, आगमन का विलोम हम आपको क्या बताएं, आगमन मतलब आना और प्रस्थान मीन्स जाना, प्रस्थान करना, तो प्रस्थान हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा, रुकिए एक सेकंड, क्या होगा, प्रस्थान। ठीक, इसी तरह मुक्ति, मुक्ति शब्द का विपरीत क्या होगा, मुक्ति। किसी को मुक्ति होती है और उसका विपरीत होगा बंधन। ऐसे बाह्य, बाह्य का क्या होगा, जैसे बाह्य होता है, बाह्य का क्या होगा, आभ्यंतर होता है। क्या होता है, आभ्यंतर होता है। ठीक, इसी प्रकार बर्बर, बर्बर का क्या होगा? बर्बर का क्या होता है? सभ्य। क्या होता है? सभ्य होता है। बहिरंग का अंतरंग बताई है, ये तो आसान है मान लीजिए। ऐसे ही भ्रांत का क्या होता है? भ्रांत का विलोम दुखांत होगा, शांत होगा, विश्रांत होगा, निर्भ्रांत होगा, क्या होगा बताइए? भ्रांत का विलोम जो होता है निर्भ्रांत, क्या होता है? निर्भ्रांत होता है, ठीक। इसी तरह भूगोल, भूगोल का बताए हैं खगोल, भूगोल का विलोम खगोल, ठीक। सातवें का क्या होगा? घा होगा। आठवें भाव, भाव का क्या होगा? जिसे भाव और विभाव, भाव का उल्टा क्या होता है? विभाव। विभाव देखा, भाव का मतलब होता है जिसके अंदर भाव हो, और अभाव जिसके अंदर भाव ना हो, आ लग के, ठीक, तो क्या हो गया? अभाव, ठीक। इसी तरह भोगी, भोगी का क्या होगा? योगी, भोगी का क्या होगा? योगी, ठीक। जैसे भौतिक, भौतिक ठीक है, भौतिक, भौतिक का क्या होगा? आध्यात्मिक होगा, ठीक। इसी प्रकार युग में कौन त्रुटिपूर्ण है? देखिए क्षर का अक्षर होता है, ये सही है। समास का व्यास होता है, समष्टि का व्यष्टि होता है, ये भी सही है। स्वल्प आयु का चिरायु होता है, ये भी सही है। जबकि आहार का विहार नहीं होता, आहार का विहार नहीं होता है, तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा, ठीक, घा वाला। आगे, आगे हमारा क्या है, इसमें <coughs> कौन सा त्रुटिपूर्ण है? त्रुटिपूर्ण हमको देखना है, तो आमिष का देखें, आमिष का ही देखिए आपको पता चल गया क्या होता है, निरामिष। क्या होता है? निरामिष, ठीक। तो पहला ही ऑप्शन गलत है, तो पहला सही होगा। आधार का आधे होता है, विनत का उद्धत होता है, विपत्ति का संपत्ति होता है, ठीक। विलोम की दृष्टि से एक युग अशुद्ध है, कौन सा? दृश्य देखना, अदृश्य मन आ देखना। आमिष का सामिष दिया है, आमिष का क्या दिया है? सामिष दिया है, तो आप लोगों को पता है आमिष का निरामिष हमें भी पता है। मर्सिड, मर्सिड का विलोम क्या होगा? मर्सिड का क्या विलोम होता है? मर्सिड हम आपको बताए थे, मर्सिड, मर्सिड, मर्सिड का विलोम हम बताए थे रूच। क्या बताए थे? रूच, ठीक। तो क्या होगा? रूच, मर्सिड का विलोम रूच होगा, ठीक। इसी तरह महान का, महान का महान देखिए वीर तो होगा नहीं, तुच्छ होगा। महान का क्या होगा? तुच्छ होगा। और महान का अब देखिए अगला भी दे दिया, अब महान का हम लोग तुच्छ नहीं है तो क्या मनाएंगे? क्षुद्र मनाएंगे, जो छोटा हो। इसी तरह दिए गए मूर्धनी शब्द का विपरीतार्थक, मूर्धनी, मूर्धनी शब्द का विपरीतार्थक क्या होगा? जीवंतता। अभी बताया मूर्धनी का क्या होता है? जीवंतता होता है, ठीक। मितव्यय का, मितव्यय का आप सबको पता है, अल्प व्यय, मितव्यय मतलब अधिक खर्चा करने वाला, अल्प व्यय मतलब कम, ठीक। इस तरह मूक का, मूक का आप सबको पता है, मूक का क्या होता है? मूक का होता है वाचाल, ठीक। इसी तरह अगला कौन सा शुद्ध नहीं है? अब देखिए आयात का निर्यात तो सही है, पाप का पुण्य सही है, बद्ध का मुक्त भी सही है, नूतन का नहीं, नहीं, नूतन का पुरातन होता है, पुरातन, ठीक। सनातन का ये शाश्वत, सनातन का मतलब जो चला आ रहा है, ठीक। इस तरह मौन का मूक, मूक, मूक देखा, मूक का क्या होता है? बाचाल होता है, जबकि मौन का क्या होगा? मुखरता होगा। मौन का क्या होगा? मुखरता होगा। इसी तरह मधुर, मधुर का क्या होगा? कटु होगा। क्या होगा? कटु होगा। ऐसे मुख्य, मुख्य का क्या होता है? मुख्य, इसका ये देखिए, ये जो है प्रधान, ये वो होता है, क्या बोलते हैं इसका, पर्याय, पर्यायवाची, ठीक। लेकिन अगर हमें विरोध में खोजना है तो क्या होगा? गौड़। मुख्य का क्या हो? अच्छा, गौड़ गौड़ में अंतर भी देख लीजिए। गौड़ ऐसे लिखा जाता है, ना कि गौड़ ऐसे, ठीक, ये गलत है हमारा, ये सही है, ध्यान दीजिएगा इसको। आगे फिर हम मानवता, अब बताएं मानवता का विलोम दानवता होगा। मानवता का विलोम क्या होगा? दानवता होगा। तो ये भी आप लोग कर लीजिएगा। मानवता का विलोम क्या होगा? दानवता होगा। आगे <clears throat> आगे हमारा महात्मा है। महात्मा का विलोम क्या होगा? महात्मा आपको पता है, महात्मा मतलब महान आत्मा, तो उसका क्या होगा? दुरात्मा, दुष्ट आत्मा। मानवीय, अब देखिए ये सही है क्वेश्चन। मानवीय का विलोम क्या होगा? मानवीय का विलोम होता है मानव से, जो मानव के द्वारा हो। अब मानव के द्वारा जो ना होगा वो क्या होगा? अमानवीय होगा, अमानवीय होगा। मग्न, मग्न का क्या होता है? मग्न, मग्न का बताइए आप लोग। मग्न का होता है दुखी, मगन जो होता है मगन, उसका दुखी होगा। मंडन, मंडन का क्या होगा? मंडन का होगा, बताइए, मंडन का क्या होगा? विखंडन होगा, खंडन होगा, बंधन होगा। मंडन और मंडन का क्या होगा? खंडन होगा। मंडन का क्या होगा? खंडन होगा। आगे भारतीय लोक जीवन में योग को अति महत्वपूर्ण समझते हैं। रेखांकित का विलोम है, योग का भोग होगा और क्या, योगी जैसे योगी का भोगी होता है ऐसे योग का भोग होगा, ठीक है। अब हम लोग लास्ट में यथार्थ का देखते हैं। यथार्थ का क्या है? यथार्थ का, यथार्थ मतलब क्या होता है? यथार्थ का जो होता है, जैसे जो प्रकृति हो और कृत्रिम होगा उसका विलोम क्या होगा? कृत्रिम होगा। ऐसे यश का क्या होगा? यश का जो है अप, मतलब जो यश हो और जिसका अपशय हो, अपयश हो, ये होगा। योगी का भोगी आप सबको पता है। राग का राग, अब राग का क्या होगा? राग का होता है, बताइए आप सब पहले, हम तब बताएंगे। राग का क्या होता है? जैसे राग द्वेष, राग द्वेष सुने ना, तो राग का क्या होगा? द्वेष होगा। ऐसे ही इसमें कौन सा गलत युग्म है? दक्षिण का वाम, उद्यम का निरुद्यम, विधि का निषेध, बर्बर का सभ्य। देखिए हम लोग पहले सही काट देते हैं तो गलत अपने आप कट जाएगा, तो हम पहले गलत काटते हैं। देखिए बर्बर का सभ्य होता है, विधि का निषेध भी होता है, दक्षिण का वाम भी होता है, जबकि उद्यम का निरुद्यम नहीं होता, उद्यमी का निरुद्यम होता है, ठीक, ये ध्यान रखिएगा।
राजा शब्द का विलोम रंक होता है, ठीक, रंक होता है, राजा का विलोम रंक होता है। ऐसे राजा का विलोम रानी भी होगा, रंग भी होगा, लेकिन अब <clears throat> अगर हमें इसमें देखना है अब राजा का विलोम तो हम क्या देखेंगे, रंक, ठीक। ऐसे रथी का विरथी, रथी का क्या होगा, विरथी होगा, जबकि विलोम की दृष्टि से शुद्ध कौन सा, अल्पज्ञ का बहु, यही सही है, ठीक। इसी तरह लुभावना का विलोम, लुभावना का जो लुभावना हो और घिनौना होगा तो क्या होगा, उनतालीस का गा होगा। जबकि चालीस का लाघव का क्या होगा, लाघव, लाघव, लाघव का बताया ना, लाघव का क्या होगा बताइए, लाघव का होगा विस्तार, क्या होगा, विस्तार। चलिए अभ्यास सेट दो पे चलते हैं हम लोग, किस पे, अभ्यास सेट दो पे। दो का मतलब वही आगे हम लोग 120 क्वेश्चन करना है तो देखते हैं इसे। <clears throat> पहले इकतालीस का सही युग्म होगा, इप्सित का अभिस्पित होता है, अमित का समित होगा, हया का बेहया, अघी का निर्घी। अब इसमें कौन सा, देखिए हया बेहया वाला तो आपको पता चल रहा होगा कि हाँ ये सही है, ठीक। अमित का समित नहीं होता, ये तो गलत है। देखिए इप्सित का अभिस्पित नहीं होता, तो चलिए ये सही है गा वाला। अब इसमें कौन सा अशुद्ध है ये हमको बताना, ठीक। तो निरपेक्ष का सापेक्ष सही है, मौलिक का अनुदित सही है, बंधन का मोक्ष सही है, तो हमारा गलत कौन सा होगा, सचल का चल, ठीक। आगे व्यास का समास, ये तो सबको पता है, विलोम शब्द, तो तिरालीस का का हो जाएगा, ये सब जानते हैं। चौवालीस का विमुख का उन्मुख, ये भी सबको पता है, इसका समास। आगे वृद्ध का क्या होगा, वृद्ध का विलोम, वृद्ध जैसे जिस जो बढ़े, ठीक। अब पैंतालीस का क्या होगा, वृद्ध जो बढ़े तो छह मतलब जो घटे। विकल्प विकीर्ण, विकीर्ण का होगा, विकीर्ण मतलब फैलाना, तो उसका अपोजिट क्या होगा, एकत्र करना मतलब जुटाना। विहित, विहित का क्या होगा, विहित का मतलब क्या होगा, विहित मतलब जिस जो भी हो तो उसका क्या होगा, निषिद्ध, जो निषिद्ध हो, मनाही हो, ठीक। से विराट का क्या होगा, विराट का बृहद होता है तो उसका छोटा होगा, तो मतलब विराट जो बड़ा है तो उसका क्या होगा, छोटा होगा, तो क्षुद्र होगा, ठीक। ऐसे ही वैमनस्य, वैमनस्य का विलोम क्या होगा, वैमनस्य, वैमनस्य मीन्स वैमनस्य का विलोम होता है <clears throat> सौमनस्य, क्या होगा, सौमनस्य होता है। दिए गए विलोम विज्ञ, विज्ञ मतलब जो जानता हो, तो अज्ञ, अज्ञ मतलब जो नहीं जानता हो तो उसका अपोजिट होगा नहीं जानना। अध का विलोम अध, अध मीन्स अध का विलोम क्या होगा, आधा हो, और पूर्ण मतलब जो पूरा हो। ऐसे गलत विलोम कौन सा है, अब इसको जोड़ना। प्रवेश नवेश, देखिए प्रवेश का होता है मनाही, ठीक, तो सबसे पहले यही गलती है। अगला मूक का वाचाल पता, पुरस्कार का तिरस्कार बताएं, भूत का भविष्य होता है, तो ये सही है, तो यही गलत हमारा, तो ये गलत हो जाएगा। आगे विलोम की दृष्टि से सही युग्म है, विशेष का आशेष होगा नहीं बताएं, विपत्ति का आपत्ति ये भी गलत है, रिजु का वक्र ये देखिए घा वाला, तिरपन का घा सही है, तिरपन का कौन सा घा सही है।
विलोम की दृष्टि से सही, अधिष्ठित का प्रतिष्ठित, आस्था का विश्वास जो सही है, असूया का अनसुईया और प्रमुख का क्या होगा? विमुख होगा। तो क्या होगा? चौवन का असूया का अनसुईया होगा। ठीक, अनुरूप का विलोम होगा, अनुरूप का प्रतिरूप, अनुरूप का क्या होगा भाई? प्रतिरूप ही होगा ना, <clears throat> प्रतिरूप होगा। ऐसे अर्जन का जो अर्जन और व्ययन, ये तो हो जाएगा। ऐसे ही अमर का अमर, जो अमर हो और जो मरते हो, ठीक, अपोजिट होगा। ऐसे ही इसमें अश्लील का अश्लील हो जाएगा, ये तो सबको पता है। अनुरक्त का विरक्त हो जाएगा। और ये एक सेकंड, एक सेकंड, आप अनुरक्त का विरक्त नहीं करेंगे, विरक्त हम गलती से मार दिए जल्दी में, विरक्त क्या होगा? विरक्त होगा। अंतर्मुखी का बहिर्मुखी होता है, ये सबको पता है, बहिर्मुखी। ऐसे ही ओजस्वी, ओजस्वी जो होगा, जो ओजस्वी का मतलब जो जिसके अंदर तेज हो, तो ओजस्वी का अपोजिट क्या होगा? कांतिहीन। क्या होगा? कांतिहीन। ऐसे अपशकुन का अपशकुन, जिसके आने से अपशकुन हो तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा? शकुन हो जाएगा। ठीक, ऐसे ही अमृत का, अमृत का विष हो जाएगा। आज्ञ का, आज्ञ का अभी ऊपर बताएं विज्ञ हो जाएगा। विलोम शब्द में कौन सा विलोम शब्द है? ये तो दिया नहीं है यार, चलिए इसको छोड़ते हैं। अच्छा, एक दूसरे से कौन विपक्ष मतलब अलग है, तो कौन सा? अनभिज्ञ। ठीक, और बाकी सभी अनभिज्ञ क्या क्या होगा? अनभिज्ञ का भिज्ञ होगा, छाछठ का आज्ञ अभिज्ञ, अनभिज्ञ का अभिज्ञ होगा। ठीक, ये अल्पज्ञ का सर्वज्ञ होगा, जो कम जानता हो वो सब कुछ जानता हो, सर्वज्ञ होगा। ऐसे ही बहुज्ञ का, बहुज्ञ का क्या होगा? जो बहुत ज्यादा जानता हो उसका क्या हो जाएगा? अल्पज्ञ हो जाएगा। उन्मुख का क्या होगा? विमुख होगा। रित का अनृत होगा, गत का अनागत, मंद का दुरित। अब इसमें हमें गलत चुनना है, तो इसमें हमारा गलत कौन सा है? गत का अनागत नहीं होगा, गत का अनागत नहीं, उन्मुख का विमुख सही है, रित का अनृत सही है, मंद का द्रुत सही। ठीक, दी गए त्रुटिपूर्ण कौन सा है? अब हमें त्रुटिपूर्ण खोजना है, तो अनुग्रह का विग्रह होता है, आग्रह नहीं होता है। अनंत का शांत होता है, जड़ का चेतन होता है, आकृष्ट का विकृष्ट होता है, तो हमारा कौन सा सही हो जाएगा? ये वाला। ऐसे अपेक्षा, अपेक्षा का क्या होगा? उपेक्षा होगा, ये सबको पता है। अपसरण का अभिसरण होगा, अपसरण का क्या होगा? अभिसरण होगा। ऐसे अथ, अथ का क्या होगा? अथ का इति होता है, अथ का क्या होता है? इति होता है। ऐसे अनुरक्ति का क्या होगा? विरक्ति, ये विरक्त नहीं करिएगा, विरक्ति होता है। ठीक, अनुरक्ति का अगर अनुरक्त होता विरक्त होता है। ठीक, इसी तरह अनुराग, अनुराग का विराग होगा, अनुराग का वही विराग होगा, सिंपल उसी तरह। इसी तरह अवनत का, अवनत का उन्नत होता है, अवनत का मतलब गिरावट और उन्नत का मतलब वृद्धि, तो क्षेत्र का खा हो जाएगा। ऐसे अध्यावसाय, अध्यावसाय का क्या होगा? अनध्यावसाय, अनध्यावसाय, ठीक। अमित का, अमित का विलोम क्या होगा? सुमित। अमित का विलोम क्या होगा? <coughs> नहीं, अमित, अमित का विलोम जो है परमित होगा ना, अमित का विलोम परमित होगा, सुमित नहीं होगा। अधिकृत, अधिकृत का अनाधिकृत होगा, क्या होगा? अनाधिकृत होगा। अनाधिकृत, देखिए ये हम आप लोगों को शुद्ध करवाए थे, अनाधिकृत मतलब अधिकृत, अनधिकृत, तो ये ध्यान रखिएगा। अनुलोम का, अनुलोम का आप सबको पता है, अनुलोम का क्या होता है? प्रतिलोम। अनुलोम का क्या होता है? प्रतिलोम। आप लोगों का आखिरी प्रैक्टिस सेट है, आखिरी प्रैक्टिस सेट करते हैं। आप लास्ट में बताइएगा आप सबका कितना, किसका कितना सही है, ठीक है। चलिए अब इक्यासी, अलभ, जो लाभ वाला ना हो तो इसका लाभ हो जाएगा, क्या हो जाएगा? जो लाभ में हो। असली का नकली होगा। ऐसे ही अक्षर का क्षर होगा, अक्षर का क्या होगा? क्षर होगा। अभिमानी, अभिमानी का निरभिमानी होगा, अभिमानी का निरभिमानी होगा। अर्पित, अर्पित का मतलब देना और गृहित मतलब ग्रहण करना। ऐसे ही अभिशाप, अभिशाप का आशीर्वाद होगा, अभिशाप का क्या होगा? आशीर्वाद, नहीं नहीं, अभिशाप जिसको अभिशाप दे और आशीर्वाद वरदान होगा, ठीक। इसी तरह अंतर्द्वंद का बहिर्द्वंद होगा, अंतर्द्वंद का क्या होगा? बहिर्द्वंद होगा, ठीक। इसी तरह अपव्यय, अपव्यय का मतलब अधिक व्यय, मित व्यय मतलब कम व्यय। ऐसे अतिवृष्ट, अतिवृष्ट, अतिवृष्ट का क्या होता है? अतिवृष्ट का होता है अनावृष्ट, अतिवृष्ट का अनावृष्ट होता है। अवनिका, अवनिका क्या होगा? अवनिका होता है अंबर, ठीक। अनाहूत, जिसको ना बुलाएगा, आहूत मतलब बुलाया गया हो तो आहूत हो जाएगा। इसी तरह हम लोग देखते हैं अवर, अवर का होगा प्रवर, अवर का क्या होता है? प्रवर होता है। अकाल का क्या होता है? अकाल का, जैसे अकाल मतलब जहाँ काल हो, ठीक। इसी प्रकार अकाल का होता है सुकाल, क्या होगा? सुकाल होगा। असीम, असीम का, असीम का विलोम क्या होता है? असीम का विलोम क्या होता है? असीम का विलोम होता है ससीम, क्या होगा? ससीम। अनुग्रह, अनुग्रह का विलोम क्या होगा? अनुग्रह का विलोम क्या होगा? विग्रह, अनुग्रह का विग्रह होगा। अनुनासिक का निरनुनासिक, क्या होगा? निरनुनासिक होगा, ठीक। अधम का, अधम, अधम मतलब अधम का होगा क्या? अधम का हमारा हो जाएगा उत्तम, अधम मतलब नीचे, उत्तम मतलब ऊपर। अति का, अति, अति मतलब बहुत ज्यादा और अल्प मतलब या न्यून, न्यून का मतलब क्या होगा? बहुत कम, ठीक। और अल्प का मतलब और ज्यादा, तो अल्प हो जाएगा, अति का अल्प हो जाएगा। अवरोह का आरोह हो जाएगा, ये सबको पता है। अनिवार्य का, अनिवार्य का होता है ऐच्छिक, अनिवार्य का ऐच्छिक। अधुनातन, अधुनातन का विलोम क्या होता है? पुरातन, अधुनातन का पुरातन। अमावस्या का पूर्णिमा होता है।
अंतरंग का बहिरंग, अंतरंग का क्या होगा? बहिरंग। अधोगामी, हाँ ये देखिए ये पूछा गया अधोगामी का क्या होता है, तो आपको पता है ऊर्ध्वगामी, ये ध्यान रखिएगा। अनुकूल का अनुकूल का विलोम क्या होगा? प्रतिकूल। इसी तरह अनंत का क्या होगा? अनंत का मतलब जिसका कोई अंत ना हो, तो अनंत का इसका क्या होगा? अंत, ठीक। और अगम, अगम का क्या होगा? अगम, जो अगम मतलब जहां ना जा सके, इसी तरह उसका सुगम हो जाएगा, जाया जा सके। ऐसे ही विलोम की दृष्टि से त्रुटि है। अब त्रुटि है किसमें? अपेक्षा को उपेक्षा होता है, अग्रज का अनुज होता है, आदान का प्रदान होता है, ठीक। उन्नत का अवनत, ये भी तो सही है यार, 108 का उन्नत का अवगत नहीं अवनत होता है, ठीक, तो ये गलत है, ठीक, यही वाला। आवृत का विलोम अनावृत होता है, तो 109 का गा हो जाएगा। आशा का, आशा का निराशा होगा, तो 110 का गा हो जाएगा। ऐसे आगत, आगत का विलोम क्या होगा? अनागत, आगत का क्या होगा? अनागत होगा। ऐसे ही निम्नलिखित में से विपरीतार्थक के दृष्टि से कौन सा सही सुमिलित है? तो हमको कौन सा औद्योगिक अनुद्यत नहीं, उन्मुख विमुख नहीं होगा, औरस जारस, औरस जारस सही है, औरस का जारस, ठीक। ऐसे ही आदर का निरादर होगा, आदर का निरादर होगा। ऐसे आदि का अंत होगा, आदि का मतलब शुरुआत, अंत का मतलब खत्म, तो 115 आर्द्र का शुष्क होगा। अनाद्र, अब अनाद्र, आर्द्र था, अनाद्र का आर्द्र, देखिए आर्द्र का जो है, आर्द्र का अनाद्र या शुष्क दोनों होता है, ठीक। चलिए आगे आचार का, आचार का, आचार का <clears throat> आचार का होगा अनाचार, आवेशित अनावेशित हो जाएगा, आवेशित का अनावेशित होगा। आवाहन, आवाहन का मतलब जिसको बुलाया गया हो, विसर्जन होगा, जिसको भेजा जाए तो विसर्जन हो जाएगा। इसी तरह आसक्त, आसक्त का क्या हो जाएगा? विरक्त, आसक्त का क्या हो जाएगा? विरक्त। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग को, थैंक यू। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, इसको सब्सक्राइब, ठीक, सिर्फ एक चीज़, और पीडीएफ, पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पे मिलेगा, ठीक, धन्यवाद।